धुम्रपान एवा मध्धेपान स्वास्ते के लिए हानी का रखोता है क्रिप्या इसका सेवन ना करें धन्यवाद क्रिप्या इसका स्वास्ते के लिए हानी के लिए हानी के लिए हानी का रखोता है क्रिप्या इसका स्वास्ते के लिए हानी के लिए हानी के लिए हानी का रखोता है क्रिप्या इसका स्वास्ते का रखोता है क्रिप्या इसका स्वास्ते क्रिवार इसका स्वास्ते के लिएह हानी के ना कि Ambassador स्वामी यह सोलो लाइफ से बहुत चिड़ हो रही है अधार काट के लिए जाता हूं तो सब सबूत मांगते हैं दुनिया के हर कोने से लाकर आपको एक फ्रेम में रखता हूं एक परिवार की तरह उसी तरह मुझे भी एक बड़ी फ्रेम में भेज कर मुझे भी एक बड़ी फैमली दीजे मेनी मेनी हैपे निटर साब देख थैंक यू थैंक यू देख चलो हम लोग की काटते हैं वाइशु को कॉलेज में एड्मिशन मिल गया भाईया हॉस्टल में रहने के इंतिदाम भी कर दिया हैं बहुत अच्छा कॉलेज अच्छा ठीक हैं वाध़ें तो मुझे क्यों गिफ्ट आप जैसे ड्याडी मुझे मिले यही मेरा गिफ्ट है लव यू जारी लव यू चुप मेरे भागे में है या नहीं ये बात मैं कैसे बता सकता हूँ नहीं बता सकते हाथ के निशान ले लीजे पूजा करवा दीजे अन्यदान करवा दीजे कुछ तो करिये सर ये फोटो देखो बहुत अच्छी है सर बहुत अच्छी फैमिली की है और अच्छी बात है और लड़की के दादा-दादी भी जिंदा है किसी भी तरह हो किये करवाई है न पर ये लड़की पी-एच है MSC, BSC से तो सूपर है न पी-एच क्या मतलब PhD या MSC नहीं फिजिकली हैंडिकेप्ड है लड़की का एक पैर नहीं है कोई बात नहीं जी जैपूर का पैर लगवा के चला लूँगा पैर लगा के काम चला लूँगे तो ठीक है पर उसके तीन बच्चे भी हैं आर्मी में उसके पती ने जानगवा दी थी रामचंदर प्रभू आज से उस लड़की को अपना कर मैं अपने बच्चे की तरह रखूँगा जी सुनिए सर कहां खो गए सर यहाँ पर तो कितनी सारी बड़ी फैमली है कुछ शादियां तो अपनी मर्जी से होती है कुछ लोग तो भाग के शादी करते हैं और बादने प्रब्लम होती है उससे अच्छा तो यह है कि ऐसी लड़की को अपना के मैं खुश रहूँ मुझे इस रिष्टे से कोई प्रब्लम नहीं है तुम जल से जल ये रिष्टा पक्का करो चाहे कितना भी खर्चा हो जाए अरे मैंने लंडन के कोई लड़की ढूढने को नहीं का है जो ऐसे देख रहे हैं मुझे लगता है बड़ा सलाक बंडीत है फता नहीं मेरी शाती कराएगा नहीं कराएगा चैँ डस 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 माइगाड प्यून ठीक से सफाई नहीं करता है गूमो यह शेल्ट है वाल पोस्टर है इसमें क्या हुआ सर यह ड्रस कोड गौतम ड्रस कोड यह हमारा रेडिमेट शोरूम नहीं है यह हमारा सॉफ्टर डिपार्टमेंट है हमें कपड़े पहन के घुमना जरूरी है यह काम करना दोनों जरूरी है शानिया मिर्जव क्या जरूरत है शौर्ट ड्रेस पहन कर टेनिस खिलने की राउल गांदी के मौटन ड्रेस नहीं पहन सकता है उसे क्या जरूरत है खादी पहन कर देज़वर गुमने की ड्रस कोड वो ड्रस कोड ही हमें आम लोगों से हम लोगों को और लोगों से बिलकुल सेप्टर दिखाता है एक यह सर ड्रेस पहनने से काम से मन भी नहीं बटकता है तुझे पता है यह समझना आत्मविश्वास होता है सिर्फ मुझे ही पता है समझना इसे आंकार करते है फिर से कौँ? सर भगमान की बनाई चीजों में से काम आने वाली सिर्फ दो ही चीज है एक आप है और एक मैं हूँ अगर आपको इतनी अच्छे लगे हो तो हिंदी में और भी चुटकुले सुनना चाहेंगा अभी जितनी भी हिंदी फिल्म रिलीज हुई है वो सारी फिल्में देखो उसमें जितने भी पंच डेलोग हैं वो सब लिख के लेके रहूँ मैं उसे यहां हर जगा दूँगा पूरा स्टाब पढ़कर जो से काम करेंगे बाप रेबाप ऐसे तुमा हजारों लाखों में होगे उतनी अच्छी हिंदी नहीं आती सर एक काम करो कहानी की किताब करेंगे उसे पढ़ो लिख कर फिर लिखो फिर मेरे पास लाओ वरना आफिस में मत आओ तकलिया बाजू हटो तुझे देखा तो ये जाना जनम कुछ बात बनी क्या सर ये क्या सर पैर नहीं रहेगा तो भी चलेगा और उपर से कोई दहेज भी नहीं चाहिए सर उसे एक पैसा भी नहीं चाहिए सामने से दहेज भी देगा ऐसा बोला मैंने उसे प्राइवेट कंपनी में जॉब करता हूँ शायद इसलिए वो कुछ सोच रहे होंगे अभी कुछी दिनों में आंध्रा बैंक में जॉब लग जाएगा जॉब प्राब्लम की कोई बात नहीं है वो एगरी नहीं हो रहे है किसी भी तरह उने कंवेंस करो तुम्हारा कमीशन मिल जाएगा कमीशन? कमीशन? तुम्हारा मेरा रिष्टा क्या कमीशन तक है? लो रखो पना कमीशन लखो सर गल्ती से मुझ से निकल गया सर तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, क्या? आज कल जॉइन फैमिली ही रेर हो गई है और उसमें से तुम्हें लड़की चाहिए उस चश्मिश लड़की को देखो किसी हिरोईन से कम नहीं है जैसी है, लाइफ सेट कर लो खुद का ओफिस, छोटा सा घर, अच्छी सी पतनी दोनों एक साथ मिलकर ओफिस जाएंगे, काम करेंगे फिर शाम को एक साथ मिलकर घर जाएंगे उसके बाद फिर तुम्हारी मर्जी जो चहाओ वो करो, कोई पूशने वाला नहीं तुम्हारी लाइफ कितनी अच्छी हो जाएगी न मेरी लाइफ तो बहुत बगवास हो गए सर पच्चिस साल से अकेला ही रह रहा हूँ मैं रिष्टा क्या होता है मैं बच्पन से नहीं जानता किसी भी तरह जोइंट फैमली की लड़की मिल गई कितना अच्छा लग रहा है वैसे भी जिंदगी में बनाने के लिए कोई बड़े सपने नहीं है पत्नी का बाल पे हाथ फेरते वो मुझे नीन से जगाना साले का आकर पेपर देना साली का आकर कहना कि पानी गरम हो गया है तयार होकर नीचे आओ तो छोटी सास, मामी, चाची सब का थोड़ा-थोड़ा काना परुसना मैं जब ऑफिस से गर को लटूं तो सभी साथ में आके मेरा स्वागत करना सुनने में बहुत अच्छा लगता है है ना इंट्रेस्टिंग भी लग रहा है थेंक यू सर पर ऐसी ललकी तेरी जिंदेगी माएगी भी यह नहीं और है भी तो कहा है, कैसी है बेटा, प्लीज लिसन टू मी हामें टाइम पर फोन करते रहना और टाइम पर तुम्हें खाना खाना पड़ेगा तुम्हें अपना ध्यान खुद रखना पड़ेगा यू है टू टेक केर ओफ यूरसल्फ ओके चलता हूं क्या हुआ गर वापस चलोगी नो जाजी मैं यह रह लूंगी बोलो चलोगी गर नहीं रह लूंगी टेक केर प्लीज टेक केर प्लीज एई कौन हो तुम क्या करती हो एई तुम यहां पर यह सब अपना ही है दस दिन पहले जॉइन किया था तुम इतने डल क्यों लग रही हो होम सिख है क्या इस एज में लड़कियों को लड़कों का सिख होना चाहिए तुम यह क्या मम्मी डाइडी लेकर बैठ गई हो यह सब तुम नहीं समझ पाओगी ठीक है चलो वॉड़न को कहके दोनों को एक रूम देने को कहते है लेपने में किसी तरह रोग दे एक सिगरेट मारके चलते है हाँ रोग ए सत्या सिगरेट देना अरे किदर हो तुम आ रहे हूं बबाब पांच मनेट आस तो इसका काम तमाम निकल बाहर जल्दी आना तु पापा ने इंवेंट किया जो बार बार यूज कर रही है क्या बे अकरी लड़की को देखके छेड रहा है एक धुंगी ना तो गुलाब जोमन बन जाएगा अहां वो दिखरा है और वही खाके तो इतनी मोटी हो गई है तू क्या अबे ज्यादा बोल रहा एक चपल मारूंगी ना तू क्या मारेगी है आखे क्या अपनी हैंडबैग में लेकी घुमती है तेरे बाप की बारे में बोलता है तुझे मेरे बैग्राउंड पता है आरे काम सा बैग्राउंड है तरह एक दोगका तो बंगार बन जाएगी अरे बैग्राउंड मतलब पिछवडा नहीं परिवार पर मेरी लाइफ बन जाएगी यार जा कर पूछ एक्सक्यूज मी पिताजी क्या करते हैं आपके वो हमारे शेहर के ML हैं वैसे माँ, बहन, भाईया, जीजू सभी वो सब कोई नहीं है, मैं और मेरे पापा तब ही से तो पापा पापा कहा जाएगा क्या हुआ यार देखना यार, शराबी लोग सुपर सुपर पीकर आते हैं शराबी हो गरीबी तो ठीक नहीं होगा एक चुपरे, टेक मिनिट प्लीस, ये थोड़ा गुस्से वाली है सर अरे हमचा नहीं को क्या बोलिए इस सर लेकिन इसको चर्वी को ज़्यादा चड़गी है तो चर्वी ही है सर इस बोटी को समझा देना, इक तफ़ड़ी आएगी किसी दिए मैं उससा समझा दूगी, सर इस सेधिया में कहीं दिखाना साले कार के नीचे कुचल देना चल्याना, तरे बाप के जिवा तेरी फैमिली मर कोई नहीं है आथी जैसी कोई पता नहीं क्या खाती है, चल चल पीता जी, वो तो ऐसे ही कहेगी ना, अगर उसको पीने की आदत रहेगी तो एक साथ मिलका फूल भी सकते है इसमें से दिनों में डाल दे घर जाते समें बचा रहेगा बेटा, शोना, क्या चल रहा है रहे? हरे कुछ नहीं बाप मतलब तु मुझसे चुपाना भी शुरू कर दिया? क्यों? मैं मर गया था क्या? इतना पराजा हो गया हमें कुछ भी हो, शेयर करना पड़ेगा हाँ, मेरा भी पैक बना वाल के आर मत दिखा, उपा से नीचे फैक दूँगा क्या हुआ रहे? सुबे से लेफ साइड के सीने में दर्द उठ रहा है तूने तो सिगरेट बन कर दिया था ना अब वापस शुरू कर दिया पी ना अब इससे नहीं है या अब सुबे उस लड़की से जगड़ा हुआ था न तो उस मोटी से कनेक तो नहीं हो गया है ने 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 वो लड़की नहीं है अरे बीच में एक लड़की प्लीस सर प्लीस सर कहते वे आय थी न तब से वो मेरे खयालों में बार बार आने लगी है ऐसा लग रहा है कि वो मेरे लिए ही पैदा हुई है भगवान की दया से अगर उसकी एक बड़ी फैमली हुई न तो इस दुनिया में मेरे जैसा खुश नसीब और कोई नहीं होगा यार वो लड़की कौन है कहां रहती है सारे डिटेल्स निकाल लिया ये तो भगवान का काम है तू ही कर दे भगवान का काम मैं कैसे कर सकता हूँ गोतम समझ गया गोतम बच्पन से ही तेरा मा और बाप तो मैं ही हुना गोतम समझ गया गोतम डिटेल्स निकाल लूगा धर्मो रक्षिता भिक्षामी मतलब धर्म करने वालों को भीग मांगना ही पड़ता है माता दो माता वैसे बीज घुमने चलेगी का एक भागवान के नाम पर दे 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 जिए एक उर्पया दे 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 जिए पाप ऐसे ही थोड़ी धूलेंगे माता ए तोले पे तू धर्म कर दो माता कहीं का ऐसे सभी लोगों को ले जाकर अंदमान में फेक देना चाहिए तब ही कहीं जाकर इस सिटी क्लीन होगी अच्छा चाचा चाची दादा दादी और वो सब भी गाउं में रहते हैं मतलब तुम्हारा बड़ा परिवार है बहुत बड़ा परिवार है हमें वैसा ही परिवार चाहिए ए भीकारी कहीं कि इतनी सारे डिटेल के पूछ रहे अच्छी सरे भगवान से प्रास्तना भीक मांगनी पड़ी कसम से यकीन करो भागो अब हो जाता है अब मेरे लिए एक चाए बोल यह बिगारी कौन है कौन है मैं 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 तू हिंदी फिल्मों के हीरो जैसे बने अब उसका पता निकालने के लिए इस सब करना पड़ा समझा वो लड़की कौन है कहा रहती है कोई बात नहीं ये लड़की नहीं तो कोई और सही किसी भी तरह एक जोइंट फेमली की लड़की से साधी करने तक मुझे आराम नहीं मिलेगा आराम नहीं डारेक्ट अभी काड़ी छपाने पड़ेगे हां हम आपके कौन फिल्म जैसा उस लड़की की भी बहुत बड़ी फेमली है तरह लाइब सेट है उस लड़की का नाम वैष्णिभी है उसके पापा के नाम रघु पतिन नाइडू उस लड़की के भाई बहन भाभी चाचा चाची मासा मासी भुआ दूर की नजीक के बाब रेक इंतनी बड़ी फेमली है अगर तो उस लड़की को लाइन मे तेरा तो लाइब सेटल हो जाएगा रे यारो कोई उसे थो बुलाओ ले गई है जो दिल मेरा मूड मूड थे दूंडू मैं उसे यहाँ वहाँ दे गई है जो दिल मेरा छुप छुप ते ए खाणा में न सोना वो न भूल गया हूँ मैं उसके हिपारे में सोचू यारो डेनाई हादो में लेके वो रोज लाईू जो कह दे मुझे सच कहता हूँ बन जाएगी लाए कसम से लिलाई लाए ओ माई याई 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 यारो कोई उसे तो बुलाओ ले गई है जो दिल मेरा मुड मूड के म universe Шाzia वहीं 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 जाते जाते लेके एई चुपके से मौ माइड की मैमोरी करो क्या बोलो निल का कंडिशन डाउन चलते नहीं मेरे पाउं कुछ तुम बताओ इसका हल सुनो ओ हलो हलो दिल मेरे तेरा डेली का आना जाना अच्छा लगे तेरा डेली का आना जाना देखना वो मुड मुड के I like your love सो ना सच केता हूं कर ले यकी ओ माई याई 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 डिलाई लाए ओ माई याई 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 यार वोई उसे तो बुलाओ ले गई है जो दिल मेरा मुढ मुढ के बुलाओ याई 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 मुझेना नजर मुझे, मून में देख लेता हूं मैं तुझे अज्जानी चाहत तेरी, दिल की है राहत देरी जाना पेचाना सा है यारा सच ये चेहरा तेरा हाउस तुझे दिल का दे दिया, जिसमें रहती है तू ड्रिम तुझे दिल का दिया, जुसमें रहती है तू चाहदू मेरे दिल पे करके, अगवा मेरे दिल का करके, मुझको दिवारा किया ओमाई आई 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 आ, डिलाई लाए, ओमाई आई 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 आ यार कोई उसे तु बुलाओ, ले गई है जो दिल मेरा मुड़ मुड़ के सुनिया टीम लीडर जी, स्वीट लीजे, किस कुश्य में? आज मेरा बर्डे है, हाई बॉस, तुड़ी इस मार बर्डे गॉतम तुमने अपना लास्ट जनम दिन कम मनाया था? सरे फ्लास्टेर ही नहीं बॉस, मुझे तो मेरा जनम दिन ही नहीं पता, इसलिए कभी अपना जनम दिन नहीं मनाया मेरे सपनों की रानी मुझे मिल गई है, इसलिए हर साल इसी दिन मेरा बर्डे हुगा कुछ और भी है, स्वीट भी बस शाम को रूम में आ जाना, पार्डी करेंगे मुझे नहीं से न, आप लीचे तुम्हारे ने एक सर्प्राइज है वो क्या है सेर? हमारा एरसल आफिस यूएस में भी लॉंच होने वाला है यहां से दस बेस एंपलाई को बॉस ने वहां भेजने को कहा है लिस्ट में पहला नाम किसका है पता है? कौन सेर? तुम्हारा है यह गिफ्ट है, पूरा मूड खराप कर दिया ने ने ने, मुझे नहीं जाना अमरीका कमान मैन, अमरीका इस फुल अफ डॉलर, पफ, पार्क, बेफ, कमान वो सबसे क्या खुशी मिलेगी सर? मुझे अमरीका में जॉइंट फैंबली नहीं मिलेगी सर हरे, मा से मिलने के लिए भी अपाइंटमेंट लेना पड़ता है इतना बेकार होता है सर I hate it सर Stop the nonsense लाइफ में मेहनत करने वाला ही हीरो होता है You know that? मेरी नजर में क्यारियर के लिए महनत करने वाला हीरो नहीं होता सर फैंबली के लिए सोचने वाला हीरो होता है I want a family, I want to become a hero You are going to America, that's it Sorry सर, जरुद पड़ी तो यहां भी छोड़ दूँगा और वैसे भी मैं आपको स्वीट खिलाकर दो मेने के लिए छुट्टी माँगने आया था दो मेने के लिए छुट्टी? क्यों? मेरे सपनों की रानी अभी मुझे मिली है सर काफी बड़े परिवार से है सर वो पटाने के लिए दो मेने लग जाएंगे इसलिए तुम्हें मैं दो मेने की छुट्टी दे रहा हूँ आउट अरे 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 डे टाइम में क्यों पियोंगो पापा जी मैं दुनिया का सबस्वेड़ा शरावी पंजोंगा इसलिए पापा को टेंशन है क्या हुआ सबके मुह क्यों लटके वे ब्लड टेस्टों नहीं कराया है वैश्यू से मिलना है यार पर कैसे यही सोच रहा हूँ इतनी सी बात के लिए इतना टेंशन देख लड़की मेटकल कॉलेज के तो हाथ या परे तोड़ कर जाएंगे वहीं मिलेगी प्यार मैं कर रहा हूँ यार अगर मेरा हाथ पर तूटा रहे तो उसमें क्या किसी गदे का हाथ पर तोड़ देंगे मेरे शोना बग कर ठीक है दर्द कम हो जाएगा कम होगा यह तो हम भी जानते हैं इसलिए तो यह आए हैं लेकिन कब कम होगा यह बताओ इसका इलाज कराएंगे तो आपके हाथ का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा इनसे जाके मिलो डॉक्टर धर्मा और्थोपेडिक चीर इनका नाम लेते ही सारे दर्द अपने आप दूर हो जाते हैं इनका नाम सुनते ही तूटा हुआ टांग भी जुड़ जाता है इसलिए इनका नाम पढ़ा है हड़ी डॉक्टर धर्मा माई नेम इस डॉक्टर धर्मा बीस रुपए दोगे तो भी एट्स निकाल कर फेक दूँगा जनरली शेरीर में हड्डियां होती हैं भेजा मांश पेसियां मांसेस ये सब मार्केट में आपको बहुत असानी से मिल जाएंगी मगर वो काफी नहीं है एक इंसान को जुगने के लिए, बैटने के लिए, उठने के लिए, चलने के लिए, ये सब जाने दीजे कोई भी काम करने के लिए हड़ियों का की रोल पिले होता है इस साल तुम लोग सिर्फ डॉक्टर धर्मा का ही लेक्चर सुनोगे तो काफी है किसी भी देश में बले डॉक्टर के नाम से जाने जाओगे नहीं सुनेंगे तो क्या हुआ, मैं कर दूँगा ये पकड़ खोपली, इस खोपली से लोग जादू टोना सीखते है क्या है? तु चलना यार अबे ये मेटकल कॉलेज है, कोई मेरिज बेरो नहीं चुपरे ना, यार महादे, वापी को बचाने पड़ेगा मुझे महादे, बचाने के मुझे हट्डी टुटी है, सर नीचे गया तो परची देगार उपर में दिया नीचे गया, उपर गया, बीश में गया ये कोई परची नहीं है, प्रिस्किप्शन, प्रिस्किप्शन ये सारी बात आप अपने बच्चे को बताइए, मेरा सिर्फ इलाज किजिए मैं ऐसे केस डिल नहीं करता नहीं करते करना नहीं आता कुटे, बच्चे इलाज करेंगे तेरा करोगी लो इतना होने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें पता है कि दॉक्टरी के तीन स्टेज होते हैं पहले स्टेज में कोई डॉक्टर नहीं बन जाता कोर्स कंप्लीट करना पड़ता है क्यों असर गो थैंक यू आपने कुट्ता का आप नहीं चलेंगे रिपोर्ट अरे मां बहुत दर्द हो रहा है बहुत दर्द हो रहा है क्या प्लीज थोड़ा कंट्रोल कीजिए आल भी बैक पकड़े गए अरे डर्मत यार हम लोग इंसाफ पर है इंसाफ छोड़ उधर देख एक फाइट देखी तो हम तोनों साफ हो तुम लोगों को मैंने कहीं देखा है चांस नहीं है नहीं नहीं देखा है हम इस परदेश के नहीं है हम उडिसा के है कहीं तो देखा है आप कैसे देख सकती है हम तो उडिसा के हैं उडिसा मा के देखी हो क्या हमारी बतनसीबिएक हमें यहां आना पुरा ट्रीट्मेंट के सब्सक्राइब अच्छी बात है बहिंद क्यों इतने केरलेस रहते हैं यह डूंट वरी पैनिसलिन चलेगा अरे पैंसिल क्या पैन रबन मेरे दोस्कों कुछ भी चलेगा इंजेक्शन मुझे कुछ औरी सुनाई दिया था अहाँ चलेगा चलेगा डॉक्टर जी आपका नाम क्या है? वैशनवी वैशनवी गौतम क्या कहा? यही डॉक्टर जी के मेरा नाम गौतम है क्या-क्या नहीं खा सकते? कुछ भी खा सकते इसे बान दीजिएगा हाथ को सपोर्ट मिलेगा शाम तक दर्द कम हो जाएगा कम नहीं होँ तो कल आ सकते है ना जी? जरुरत नहीं पड़ेगी हम आपसे बात नहीं कर रहे हैं लेकिन मैं आप इसे बात कर रही हूँ जरुरत नहीं पड़ेगी ओवर्याक मत करो पेशन के साथ कैसा भीव करना होता नहीं जानती? इन्हें देखिए बड़े अच्छे घर की पड़ी लिखी सुंदर समज़ार और सुशी लड़कियां ये शादी ऐसी लड़की से करना चाहिए यही के किसी को इलाज करवाना हो तो आप जैसे समज़ार डॉक्टर से करवाना चाहिए थेंक यू थेंक यू चले यार निकलते हैं सत्या धर्मा कितना भारी नहीं है न ये कॉलेज केमपस में गुंडे क्यो गूम रहा है? मुझसे क्या मतलब? कैसे कम नहीं हो सकता है? अगर ठीक होता तो मैं आवज़े आफिस में होता अपने क्या सिम्टम्स दिखाई दे रहे है? मैंडम सिम्टम्स ये हैं कि जी गाड़ी को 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 रिवर्स गेर पर खीचने लगता है ना बस वैसे ही लग रहा है इनको सुबे के चार बज़े नीन खुल जाती है रात में बहुत लेट नाइट होने तक भी नीन नहीं आती आप विश्वास नहीं करेंगी जहां भी देखू मुझे आप ही दिखाई देते हैं मैं क्यों दिखाई दे रहे हूँ? टैबलेट्स कब लेना है यह तो आपने ही बताया था ना वही बाते याद करता रहता है कहने को मतलब है अजीब बात यह है कि पेन यहां से यहां आ गया जी ओके आइटिंक आल चेंज यह कोर्स हां गिव में वन मिनट आल बी बैक तेरी बेन बहुत अच्छी लग रही है यहां थोड़ा दिन रुखने पड़ेगा भी तुम लोगे खुसूर पुसूर क्या कर रहे हो हां हलो तुझे क्या करना है मेरी लफ स्टोरी कहां से कहां तक पहुँची इससे तुझे क्या तु मेरे मैटर में अपनी टांग क्यों आड़ा रहा है तेरी टांग काड़ दूगा किस से बात कर रहे हो दोस्त है पर फोन तो रिंग नहीं हो था जिनने वाइबरेशन होना ची होने नहीं हो रहा है यहां यो टैबलिट्स सौरी कल सुवा मुझसे कुछ गलती होगा ने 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 आप क्यों सौरी बोल रही है आप तो टीट्मेंट कर रही है यही बड़ी बात है इसके लिए कलम फिर आ सकते हैं न इसे क्यों आए गारे इसे क्या एड़्स है जो दर्थ कम नहीं होगा अलो अगर अपने दोस्ते बात करने तो बाहर चाके बात करो यहां काली गलुष नहीं कर सकते यह हॉस्पिटल है चलो निकलो तेरी माखी आप आप इनकी दोस्ती से दूर रही है आप बहुत आगे जाएंगी मेरा यकीन करो आप आल ट्राइ मैं बेस्ट जिससे पूछने के लिए कहता हूं उससे पूछता नहीं है बोटनी वाले मैडम से पूछा तुने चले ज़र आईए अरे सॉरी थर्ड क्लास डॉक्टर तुझे पहचान बढ़ानी थी न मेरे हाथ पर सुन जाते हैं आधि ख़्ञना ही पड़ेगा ठीक है रोग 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 तुम इतने दिनों से आरही है अब दर्द ठीक नहीं हुआ कम नहीं हुआ ड़क्टर कया का इसने कम नहीं हुआ है सर कह रहा है निस्टर कंपाउंडर सर इस केस को मैंने केस इस्टोडेन को दिया था मेरी वैशू को डाइगनेसिस भी हो गया एक्स्रे में कोई प्रॉब्लम नहीं है फिर भी उसका दर्द कम नहीं हुआ क्या में वाक्य में डॉक्टर हो न कॉन्फिडेंस जा रहा है मेरा इतनी परिशान की हो रही है उसे कोई दर्दवर नहीं है योही नादान बनकर बेकूब बना रहा है नहीं ऐसा मत बोल वो जब भी ट्रीटमेंट के लिए आता है बेचारा दर्द के माई तडबता रहता है तू तेंदुलकर समझता क्या अपना आपको अब देख्ट में क्या करता हूं तुझे इस बार गुगली डालूगा मिट बिकट उड़ा दूगा देखा तूने तूटे हाथ से कितने अच्छे से स्पिन कर रहा है हाँ अभी अभी देख्ट हाँ अरे बापरे ए हाफचेटी बॉल डालना मैंच खकशब मारा है क्या हुआ यार मुझे स्पिन बॉल डालते हुए क्रिकेट खेलते हुए वर्श्रीवी ने देख दिया रहे अच्छा काम किया तुने क्रिकेट नहीं खेलेगा तो क्या मर जाएगा तो चोट दे, अरो क्या कर रहा है। तू क्या आई सकेल खेल रहा है। जो नहीं खेलने पर नहीं चलेगा तु। तुझे तो कमीना कहीं का। अभी अभी उबर्दी यूद डॉक्टर की लाइब से क्यों खेला तू। बता, कमीना कहीं का। बोल लिए। इसकी सजा तो यह नहीं है तुम लोगों का। क्यों मेरे क्यारियर के साथ खेल रहे हो। कोई खेल नहीं है जी आप मुझे बहुत पसंद है। अगली बार कॉलेज के आज पास भी दिखे ना तो एक एक को वही पर गाड़ दूगी। डॉक्टर। एक पेशिंट डॉक्टर को प्यार करने वाला भ कल मुझ सारे रिकॉर्ड्स ले जाकर दीन से वेरिफाय कर वालेंगे यार। रिकॉर्ड्स सारे लैब में है। रिकॉर्स तो तुम। अब तक हमारे देश में लड़कों ने लड़कियों पर एसिद फेका ही ये तो सुना है। लेकिन किसी लड़की ने लड़के पर डालो ये तो आपके सामने हाजिर है मडम एक ये तरह हाथ में क्या है लड्डू नहीं जो तुम्हें देदू खाने के लिए बेवाजा कहीं भी सर गुसा देती है तुम ये तुम्हारे लिए नहीं है इनके लिए वैशु जी ये आपके लिए है मैंने आपका दिल दुखाया आप मुझे सजा दे सकती है मेरी गलती को सुधार के ये गिफ्ट आपको लेना ही पड़ेगा मुझे कोई गिफ्ट नहीं चाहिए आपको लेना ही होगा आपको आपकी डिग्री कसम मुझे पता था किताबी कीड़ा है हलो हलो इसका नाम किया है बोलो गौतम हाँ हलो गौतम अरे बापरे नाम लेकर पुकारा मतलब सम्थिंग स्टार्ट हो गया आपने इस नाचीस का नाम लिया ये सपना है या सच देखो मैं तुमसे कोई प्यारवार नहीं करती क्यों नहीं करोगी जी कोई एक स्ट्रांग रिजन बताईया मेरे घर के हालत के बार में तुम्हें नहीं बता मेरे पिता जी को इन सब चीजों से सक नफरत है पापा तो वैसे ही रहेंगे ये कोई देश का प्राबलन थोड़ी है वो अपनी जेगे correct है आज के time में कोई भी समझदार पिता ये नहीं चाहता कि किसी यरे-गरे से अपनी बीटे की शादी कर दे इस age में ऐसा ही होता है कोई अच्छा लड़का मिलता है न तभी, सब खुश होते हैं पापा हो या चाचा Shut up, just be in your limits तुम नहीं जानते कि मेरे पिता जी मेरे जिंदेगे में क्या एहमियत रखते है वो मेरे लिए सब कुछ है He's got to me उनके बगैर मैं अपने जिंदेगे के बार में सोच भी नहीं सकती इसलिए कह देती हूँ चाहे मैं प्यार करूँ या शादी सब कुछ उनसे पूछ कर ही करूँगी तुम जब अपने पापा से इतना प्यार करती हो तो शादी के बाद मुझसे कितना प्यार करूँगी समझ नहीं आता क्या मेरा पीछा छोड़ो, जिंदेगी सबर जाएगी तरक्की करोगे सही का तुने, इसको तो ऐसे ही जवाप देना चाहिए सुनो, प्यार करने के लिए ही तुम्हारे पीछे घुम रहा है मेरा विश्वास करो, दिल में बसा के रखूँगा तुम्हे अगर एक दो तिन कहने पर एक पीछे पलती तो मेरा प्यार सक्सस एक, तू जाओ कोई प्रब्लम नहीं है सक्सस मिलने से पहले इस तरह की दुफान तो आता ही रहते है दीधी अरे, अरे, अरे सब लोगों ने एक साथ हमला क्या क्या बात है? सुना है आपके पती, आपको अच्छी तरह नहीं ट्रीट करते हैं, ऐसी कंप्लेन आई है सब के नसीब तुम्हारी बीबी जैसी थोड़ी ही होगी ऐसी बात है कैसी हो दीधी? वैसी ही हूँ हमेशा के जैसी चलो, खाने का वक्त हो गया है खाना खाके फिर बाते करेंगे चलो इसलिए तो आए है हम लोग अरे और लोग, क्यों शर्मान हैं? बस बस दीधी, बहुत खालिया अच्छा से खाओ खाना अच्छा बनाए दीधी बच्चे कैसे है? आपके आशिर्वात से सब लोग बिलकुल ठीक हैं, दीधी वैशनवी को मेरे संतोष के लिए मागना चाहती हूँ उसके मन में क्या है? एक बार तुम पूछ के देखो क्या दीधी, आप भी कैसी बाते कर रहे हो? आपके भाई आपको मना थोड़ी करेंगे एक अच्छा सा दिन देखकर आप और भाई सहाब आकर पूछ दीजिए क्या बात है? ननन्दा और भावी के बीच में कोई प्लैन चल रहा है? हाँ तुम्हारी प्रॉपर्टी अपने नाम करने के लिए मिटिंग कर लेगे? उसमें क्या है दीदी? जो भी है सब आपी क्या है ले लो? दीदी, घर पे आके कुछ दिन रह के जाओ ना? छोड़ना बेटा, दो दिन घर पर नहीं रहूंगी ना तो तेरे जिजो पूरा घर सिर पर उठा लेंगे जाने देना ठीक है, अब मैं चलता हूं ठीक है डियर इस्टुडेंस, वर्ल्ड हिल्थ अग्रॉजेशन वालों ने कल मुझे फोन किया था उन्होंने कहा है कि हम लोग तुम्हारा लेक्चर सुनने के लिए आ रहे हैं तो मैंने कहा है कि आप लोग कितनी बार मेरा लेक्चर सुनेंगे मैंने कहा है कि मेरे इस्टुडेंस के आप लेक्चर सुनिये तब उन्होंने का ओके, मैंने कुछ इस्टुडेंसों के नाम लिखे डॉक्टर सिताराम, डॉक्टर कुमार, डॉक्टर शरद, डॉक्टर पल्लवी ये सब नेक्ट वीक चन्नेई में जा करके कॉलेज की तरब से सेमिनार को अटेंड करेंगे डॉक्टर धर्मा काव आप और आप लोग जंडा गाल करके आएंगे Excuse me, sir Sir, मेरा नाम क्यों नहीं है, sir Hold down, सिर्फ जीनियस लोगों को सेलेक्ट किया गया है तीन हपतों में एक मरीज का इलाज नहीं कर पाई तुमारा सेलेक्शन करके वेस्ट करूँ पस, sir, उन लोग ने जुट बोला था पेशेंट कभी जुट नहीं बोलते कितनी जाच करने के बाद छोड़ी सी बीमारी का पता चलता है तब जाकर के हम उनका इलाज शुरू करते है Concealer कीजी न, sir, please, sir Sir, shut up तुम डॉक्टर तो क्या मेटकल शॉप में बिल लिखने के लाइक भी नहीं हो डोनेशन के बल पर ना जाने कहां से चले आते हैं डॉक्टर बनने नहीं एई रुक क्यों गया, मार मार तेरी वज़े से एक लड़की की लाइफ स्पोयल हो गई ची, कितने घटिया इंसान हो तुम लोग ऐसा मैंने क्या किया क्लास में दीन ने उसे काफी कुछ सुनाया और वो आज ही कॉलेज छोड़कर जाना चाहती है सुन ले, तू चाहे सौ बार उठक बैटे कर ले या तपस्या कर ले तू उसके पैर के नाखुन तक भी नहीं पहुछ सकता क्या हुआ जी, बैटकर बात करो कि तू सबको सॉल्व हो जाएगा आईये, आईये क्या आईये, तेरे साथ बैटू अरे, अरे, स्वाप कर दो बैट उस डीन का घर का है यू और माई पेशेंट नाउ जी हाँ इंगलीज चारता है अब बताईये क्या बात है तुम लोग मुझे क्यों परिशान कर रहे हो आखिर तुम्हें परिशानी क्या आईये, तुम्मुझे बताओ जगडा किसलिए समझ गया, शायद मुझसे कोई गलती हुई है मुझसे क्या गलती हुई हुँ, मुझे याद नहीं आ रहा क्या कहा वर्ल्ड हेल्थ और्गनाजेशन वालों ने तुम्हें कॉल किया था मुझे मेरे पास तो मोबाइल फोन ही नहीं है डिश्टर्वेंस हो, इसलिए मैं सेल फोन रखता ही नहीं तो सुबा तुमने क्लास्रूम में मैं धर्मा हूँ, पूरे देश में मश्यूर हूँ, ऐसा तुमने क्यूं कहा था, बताओ चिची, ऐसा हो यह नहीं सकता, मैंने कहा ही नहीं हाँ हाँ चलो ठीक है, उनको फोन करके बोलो कि मेरा एक स्टूडेंट आने वाला है, उनका लेक्चर सुनना पढ़ेगा यह कहो इट्स इंपॉसिबल इंपॉसिबल है तो तुसुबे वैशूपर क्यों चिलाया था कब वैशूपर हाँ क्या कहा तुने, मेरी बेहन मेटकल चौप में बिल देखने का काम भी नहीं कर सकती जब मैं नशे में नहीं रहता तो बहुत कुछ बोल जाता हूं उस पर ध्यान मत दो फिर भी तुने हमारी बेहन को रुलाया है उसके लिए तरह खून करके उस खून से अपनी बेहन का चरण धोएंगे हाँ दईका हिंसा के लिए कोई जगए नहीं है अहिंसा पर्मो धर्म समझे अगर शरीर से एक बून भी खून गिर गया तो वो क्राइम होता है खून की बून्दे नीचे नहीं गिरनी चाहिए यहीं ना जी यहाँ यह सब ठीक है जिस मुसे तुने वैश्नवी पर चिलाया था ना उसी मुसे सबाशी देना वरना कला कर यह हाथ मरोड़ दूँगा सबाशी के लिए हाथ मरोड़ने की क्या ज़रूरत सबाशी अभी देता हूँ इस गधे को पेशिन बनने की क्या ज़रूरत थी मैं कोई एक्टर नहीं हूँ जो एक्टिंग समझूँगा मेरा ओफ़र है मुझे छोड़ दो ओफ़र्स मांगते नहीं जो मिलता है वो लेते हैं अरे सर सर क्या हुआ सर बाथरों में गिर गया यार गिर गए तो हाथ में कैसे चोट लगा गिरने के लिए कहीं भी गिर सकता है इंसान क्या परिशानी बता करके आती कि इहां गिरो वहां न गिरो वो सब छोड़िये सच बताईए क्या हुआ कसम खा आपकी कसम सर ओके वैशुक उपर में चिलाया था सेमिनार में उसका सेलेक्शन नहीं किया तो उसके बॉइफ्रेंड ने मेरा हाथ तोड़ दिया औरे वापरी, सिनियर को सेलेक्ट ना करने पर हाथ मोड़ दिया पासमार्क नहीं देंगे तो जांसे मार देगा सर बार-बार उसको ऐसा मोगा थोड़ी न दूँगा पागल कहीं का ठीक है चलिए अच्छे से बादे का मेरी चोट की वजया क्या यह जानता है तू यह धर्मा का स्टील बोड़ी इतनी असानी से तूटने वाला नहीं है अब खेल देख मेरा ऐसा मत कर यार वो जा रही ऐ वैशू डॉक्टर वैशू मैं तुम यहाँ आओ आए आओ चलो क्या हो गया है क्या हुआ सर्थ में मोच आगा इसका टीटमेंट कर दो बेटी नहीं सर्थ मूब भी ठीक से नहीं लगा सकती इतना बड़ा केस अरे रे रे ऐसा मत बोलो तुम मूब क्या तुम चाहो तो बड़े बड़े मूबेंट करा सकती हो प्लीज प्लीज टीटमेंट करो न यह चोट कैसे लगी सर्थ डीटेल्स में बताने के लिए टाइम नहीं है हाँ थटाओ बार बार देखने पर हाथी भी अच्छे लगने लगी है क्या जी मेरे इलाज के लिए कोई नए अविश्कार किया है क्या कॉलेज में जयजयकार हो रही है तुम्हारा कोई क्यारेक्टर वारेक्टर है कल तक सिर्फ जूट बोलते थे और आज हाथ मरोणने लगे अरे ये तो बस एक्सिडेंट हो गया था कोई बड़ी बात नहीं आ है इनेमा दिखाना साल में एक दो बाद टूर पलने जाने मालू में से ये मेरे बच्चे जैसे है अरे बच्चे मन की सारी बाते बोल देना तू हाजी आपसे शादी करके आपको बहुत प्यार से रखूंगा जी मूवी दिखाने एक घुमाने सब लेके जाऊंगा जी फर मेरे क्या सारे सपने तूट जाएंगे आज उसके लिए हम क्या करें अरे माते तुम तो चुपी रहो माते लड़कियों जैसा रोता भी है वैसे आप मुझसे प्यार नहीं करेंगी कम से कम इस संडे को तो मेरे साथ फिल्म देखें चलिए न चपपल से मारूंगी मैं क्यो तुमारे साथ फिल्म देखने आँ प्लीज मैं आपके अलावर किसके साथ देखूंगा जी नो वेए हे कम ओन लेट्स को देख क्या जाना वेशो जी वेशो जी वेशो जी कि मैं क्या करें हो तुम जब तक आप अनी कईघे में तब तक में उठूंगा ठीकिए चलोंगी चलोंगी उठो न तो टिकेट ले लू चलो गी चलोंगी वो क्या है ये फर्स और लास्ट होगा इसके बाद तुम मेरा पीछा कभी नहीं करोगी ओके न और इसके बाद मिलना चाहूं तो जस्ट गो टू हैल गेट लॉस्ट ठीके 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 मन्जूर है प्रॉमिस प्रॉमिस सर पर हाथ रखके कहूं वैशू आते समय साड़ी में आओगी न आप नराज मत होईए मैं आपको साड़ी में देखना चाहता हूं आप कैसी लगती हैं चल रहे प्यार में तुम्हारी यह आदा भी मुझे बहुत पसंद आई है टेंशन हो रहा है यार लाइफ में फर्स टैम रिलकी के साथ मूवी द फोड़ी आएगी वह नहीं आएगी लगता कोई साड़ी वाली आए रहे नहीं वह नहीं है वह नहीं है व्याशू आगए यार अज़िगों नहीं पहने किया है मैं यहां पर आगे यही गनिमत संझो जादा सोचो मत चलो अरे होस्टिल में रहती है ना अच्छा हो सकता हांथी जैसे केट वाकरी मारू एक तु कौन है तु क्या है तेरी अवकाद में अच्छी तरह जानता हूं तु मेरा को जो काड़ा दी सकता समझा चल जा यप सर्ट ओके दिस शॉट रेड़ी को फॉर टेक मेरा है मेरा है मेरा है मेरा है क्या यार मेरी सीर पर बैट गया है तुझे कोल्रीप किला दूगा छोड़ना है हिरोई से सुन्दर तो तुम हो देखो यहां सर रखकर मूवी देखो तुम शायद नहीं आओगी यह सोचकर मैं परिशान ता पता है आज से शनी मेरा पीछे छोड़ रहा है इसलिए आई हूँ भागल वेशू तुम पीछे छोड़ाना चाहती है और मैं पास आना चाहता हूँ प्लीज गौतम ऐसे मत देखो बड़ा एंबारेसिंग फील होता है तुम बहुत प्यारी हो तुम फिल्म देखती रहा हूँ और मैं तुम्हें जी बरके देखता रहा हूँ क्या करूँ मेरे पास सिर्फ दो घंटे हैं तुम्हें अपने दिल में बसाना चाहता हूँ अब किसी तरह दो घंटे बर्दाश्ट कर ले पाव में पीछा चूट जाएगा तुमसे ही क्या है उससे तो कभी भी बात कर सकती हो अभी मुझे बात करो ना कि मुझे पता है जानती हूं जानती हूं कि अधा है सुनो एक कोल्रिंग में दो स्ट्रा लाओं क्या मैं लाती हूं तुम लाओगी वेट करूंगा नॉटी बॉइ सेकेंड नाम में लिप लॉप करना चिकाऊंगा क्या यार तेरी तो निकल पड़ी है क्या है मेरे इंगुठिया का है अरे उसने मेरे इंगुठिया को चुरा लिया हेलो वैशू कहां जा रही हो इसके लिए चलोगे नहीं तुम जाओ चल फीचर छुडाने का अच्छा बाना है उसको इतना एक्ष्टा पेहमन क्यों दिया उसका बच्चा अस्पताल में है साब जब देखो किसी का बच्चा बिमार हो जाता है किसी की बीबी बिमार हो जाता है हम किसी का ठीका नहीं ले रखे हैं हाँ ठीक है साब थोड़ा साइट देंगी प्लीज क्यों फिल्म नहीं देखनी है इस नन अफ्य बिजनेस अपना काम फिल्म है मेरे साथ देखो मैं दिखाता हूं शूटने के बाद मेरे कमरे में रात भर एफ परिशान करें फिकर मत करो तुम्हें कोई परिशानी नहीं होगी मिस्टर माइड यू तुम भी जवान और मैं भी जवान सुनिये मेरी बात सुनिये तुम्हें और क्या चाहिए वह भी बताइए चल पुलिस सेशन चलते हैं शो के साथ खाना पीना भी अरे तुम जा कहा रही हो रात भर पीएंगे मौज मस्की करेंगे चलो बैसा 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 तो अपनी आपको समस्ता किया है बाहुत को समस्ता हो भाई पर यह टाइम से नहीं है बताने के लिए तुमुझे नहीं जानता इस टौकिश का मालिक हो मैं तो फिर कितने टिकेट भीके हैं कितनी साइकेल स्टेंड पे खड़ी हैं और कितने कोल्डरिंक और वड़ा पाव अब किया ना यहा की गिले हां इसे मैं समाद लूगा रशी पकड़ो एढ एढ एढ़ो हिवाइ प्लाँ प्लाँ आरफ क्राइब प्लाँ जा थेग आस räँ आहा ए आओ दो खंग करना नहीं जाता ना वैशुका हाथ पकलेगा तू आज तेरे को बताता हूं मैं आज तेरे को बताता हूं ले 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 ना अच्छा अलो पुलिस्टेशन शाली तेरे को बोलाता तरह ताइम से ही नहीं है अच्छा हाथ पकलेगा वैशुका ले यह क्या हो रहा है हाँ देखे सब यह गुंडा मुझे किस तरह से मार रहा है नाई सब यह लोगी लड़कियों को छेट रहे थे किस लड़की वो इन सब कुछ थाने ले चलो ओके ओके थैंकियो सर हाँ अभी आता हूं सर तुम इस तरह रोज लफ़ा करोगे ना तेरे बाप का बनाया वास सब कुछ पुली स्टेशन में चला जाएगा गदे कहीं के चिलाने से अच्छा है कि तुम अपने मेले बाप को कॉल करके यहां से मे बोलों से कुछ कमीनों के साथ मुझे भी पकड़कर पुली स्टेशन ले आएं यह बोलों से यह सुनकर पिछोड़ा फोड़ देंगे तुम्हारे पापा कही काम है प्लेस देखकर मारते हैं क्या सुनो लड़की किस क्लास में अब अमेस अर्थ हो सर तू फोड़ते रहे न और वो पट्टी बांती रहेगी बहुत अश्या कर रहे हो तुम लोग होगा किसी को तो बूलने ही पड़ेगा तैर्वाले मों फोन करो उसका कोई नहीं सर अरे कोई नकोई तो होगा मा, बाबुजी, भाई-बेन, चाचु-चाची, कोई तो होगा ना कोई नहीं सर, उसका सब कुछ मैं ही हूँ सच में कोई नहीं सर मेरा यकीन कीचे यह मेरा ID कार्ड है, मैं एक सॉफ्ट्वेर एंजिनियर हूँ कोई भी प्रब्लम हो तो उसका responsible मैं हूँ सॉफ्ट्वेर गुंड़ा हो मतलब, कौई इसका जी रॉक्ष लेके अपने रिकॉर्ड में रखो उसको तुम हो सॉफ्ट्वेर और वो है डॉक्टर तुम लोग ऐसे क्यू बेकार के लफ़नों में पढ़ते हो आग ऐसे ध्यान रखना, निकलो थैंकियो सर मुझे माफ कर दो वैशो, तुमारे घर के लोग यहां ते तो उनकी बड़ी बेस्ती होती, इसलिए मुझे जुट बोलना पड़ा कि मेरे सिवा तुमारा इस दुनिया में कोई नहीं है मेरा क्या है, मैं तो अकेला हूँ मुझे तो पूछने वाले जुनिया में कोई भी नहीं है चलिए, तुम्हें दिये वे वादे की मुताबे कल से में अपना चाहरा तुम्हें कभी ने दीगा हूँ सपना, हाँ, क्या सच में वो गौतम कल से नहीं मिलेगा गया तो गया, मुझे पड़ जाएगी, आराम से जियेंगे नहीं नहीं, ऐसा मत बोल, शायद वो उतना भी बुरा नहीं है यार ज्यादा मत सोच, चुपचाप सोजा, तेरे पापा को पता चला तो तुझे पता है ना क्या होगा वैशू, मैं पहला बड़ा सब यहीं पर, यहीं मुझे पता चला कि एक इनसान को फैमली की कितनी जरुवत होती है इसलिए अच्छे से पढ़कर, अच्छा जॉब पाकर मेरी अपनी फैमली बनाना चाहता हूँ शादी के प्रोसेस में ऐसी कोई कोशिच नहीं होगी जो मैंने नहीं की पर एक भी सक्सेस नहीं हुई, वज़य क्या थी मुझे नहीं पता तुम्हें देखकर ही मुझे समझा गया, शादी उपर वाला ही तै करता है और उसी ने तुम्हें मेरे लिए भीजा है, ये बात पता चली लेकिली आप मुझे से मिली, मुझे फैमली चाहिए थी और वो भी तुम्हारे पास है किसी भी तरह से फ्रेंट्शिप करना चाहता था, उसी की वज़य से मुझे जूट बोलना पड़ा रास्ता गलत था, फर मैं नहीं मेरी लाइफ की सबसे सुन्दर घटना यही थी कि जे जिन मैं आपसे मिला, मुझे मेरे जीवन में सबसे ज़ादा आपकी नादानी पसंद आई मेरे जीवन में सबसे ज़्यादा डर मुझे हुज जिन लगा जिन तुमने मुझे डाटा मेरे जीवन का सबसे बड़ा सपना यही है कि मैं तुमसे शादी करूँ और तुम्हारी फैमिली में एक हो जाओं अगर तुम सच्चे मंद से माफ करके मुझे अपना लोगी हलो हलो हाँ आवाज से पहचान लिया क्या कर रहे हो तुम एक लब फेलियर और क्या करेगा जो करना चीए वही कर रहा हूं प्यार की आपको शराब और सिगरेट में बुझाने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन पीने से तो तबियत खराब हो जाएगी न जब तुम ही नहीं हूं तो इस शरीर का मैं क्या करूँगा मेरे जीने का क्या मकसद है गिफ्ट देखा मैंने बहुत अच्छा लगा लड़कियों को कब कौन सा गिफ्ट पसंद आएगा क्या पता एनिहाओ फर्स टेम पॉस्टिव रेक्शन मिला तुमसे कुछ पर्सनल बाते करनी है मिलोगे क्या अभी आजाओं तो कोई प्रब्लम है क्या क्यों बुलाया तुमने क्या हुआ तुमको क्यों बुलाया तुमने साड़ी में कैसी लग रही हूँ आसमान की परी लग रही हूँ वैसे तुमने मुझे किसलिए बुलाया यो ही मौस्कीटर कॉल खत्म हो गई लाकर दोगे क्या झाल प्यार में दू दीवाने राहों में चल पड़े हैं छोड के सारी दुनिया एक दूजे के हो गए हैं मंजिल नहीं सारं हम मिलके बनाएंगे हम अपनी प्यार से हां उसको सजाएंगे नाता अपना जाने जाना सदी होगा दिल में बोले तक दिना तक दिना तक दिना तेरे क्यार में हो जाओं पना को को टूजस आता, करें पी मिलके एक रहीं होटो पे मेरी एक तेरा ही बस नाम रहे और ना कुछ भी मुझे को कभी याद रहे तेरे सिवा सोया रहू मैं चाहे जागता रहू मैं यारा कुछ भी नहीं है मुझे को काम तेरी बातों के सिवा रब की बात तुझे ही मैंने रब का नाम दिया है वववव तेरे दामन से मैंने अब खुद को बांध लिया है हम मुझे के बनाएंगे हम अपनी प्यार से हां उसको सजाएंगे नाता अपना जाने जाना सदियों का दिल बोले तक तक तुना तेरे प्यार में हो जाओ पना दिल बोले तक थिन तक तेरे प्यार में हो जाओ पना कर दो कर दो कर दो कर दो मांगो क्या रब से अब और तेरे मिलने के बाद तनहा था जीवन तनहा तनहा मेरी दुनिया थी आई है खुशियां जितनी भी तेरे आने के बाद रब के बाद तुझे ही मैंने रब का राम दिया है तेरे गामन से मैंने अब खुश को बांध लिया है रब के बाद तुझे ही मैंने रब का राम दिया है तेरे गामन से मैंने अब खुश को बांध लिया है हाँ मन्जू मैं सानम हम मिले के बराएंगे हम अपनी प्यार से हाँ उसको सजाएंगे नाता अपना जाने जाना सद्योग दिल बोले तक दिन तक दिन तक दिन तिर प्यार में हो जाओ पनावा और लीजे न दिदी नहीं भापी कहो आपी पूछे तुम कहो न आपी पूछे न छोटे मुझे एक बात पूछनी है क्या है दिदी पूछे मेरी संतोष के लिए वैशो को दोगी क्या भर मैंने तो कभी नहीं कहा कि मैं वैशनी को देना चाहता हूँ ये क्या बात हुई वो मेरी अपनी है उसको बचपन से ही मैं आपती बहु मानती आई हूँ सौरी दिदी कुछ और पूछो क्यों छोटे कोई प्राब्लेम है क्या नहीं नहीं दिदी अगर प्राब्लम है तो मैं पूरी प्रापर्टी दे दूँगा पर वैशो नहीं गल्ती हो गई आज में किती पराई हो गई आज के बाद इस घर में में कदम नहीं रखो रुको दिदी ऐसे खाना छोड़कर उठना आप दूनों के लिए अच्छा नहीं है नहीं भापी मैं हमेशा यही सोचती थी दूर ही सही मगर मेरा अपना तो कोई है पर आज से ये भरोसा भी तूट किया जहां मेरी इज़त नहीं है वहां एक पल भी रुकना मेरी लिए बिकार है चलती हूँ ये क्या किया आपने घर आई भी दीदी को इस तरह से रुला कर भेज़ दिया क्योंकि बाद में मेरी बेटी को कहीं न रोना पड़ दीदी को भी दिल से चाहते है आज से ठीक 25 साल पहले दीदी ने भी किसी से प्यार किया था तब पिता जी की इज़त के बारे में उन्होंने कभी भी रती भर मी नहीं सोचा जाकर साजी करके घर वसा लिया देख रही हूँ ना हर वक्त मैक्यों को याद करके आसुब आती है उसे हर वक्त इंतजार रहता है कि कोई न कोई आए जो गलती मेरी बहन ने 25 साल पहले की थी वो गलती अब दोराना नहीं चाता नई नई शादी के कुछ दिनों तक पती पत्नी के बीच से प्यार ही होता है कुछी दिनों बाद उनके बीच जिम्मेदारियां आ जाती है दोनों के बीच दूरियां बढ़ने लगती है उसी वक्त लड़की को अपना दुख बताने के लिए और अपना प्राबलम सॉल करने के लिए ससुराल में बड़ा परिवार होना चाहिए देखो सिमा जिस घर में मैं अपनी बेटी को भेचने वाला हूँ और अपने गर में जितने भी रिलेशन्स है जितने भी इव्यक्षन है वो सब होनी चाहिए जिस घर में ये सब नहीं है अपने जीते जी उस घर में लड़की नहीं दूगा हमारे फयबर में ही है मैक्समा हमारे साइट से एफेक्ट रखा है हमारे एविडेंस भी स्ट्रॉंग है आज ही जाकर हम कलेक्टर्स आप से मिल लेंगे अगलों से कोई तेरी को साले उतार तीशेट उतार साफ कर साफ कर इसे फीक से कर क्या मोल रहा था भी कुछ नहीं भाई ये गाली किसकी है? आपकी है न? फैश्न भी कोन है? तुमारी बीवी है क्या? मेरी बेटी का बेटी से इतना ही प्यार है तो मन में या घर में बसा के रखना है ऐसे गाली बाली पे चिपकान है का नहीं समझे गया? मुझे ये नाम बहुत पसंद है इसलिए केरफुली हंडिल करो ओके? भाई कलेक्टर आफे चलें भी? नहीं बैश्नियों के कॉलेज ले चलो ठीक है भाई? सर कलेक्टर का अपॉंट्मेंट में डर जी आप उतर जाए सर विल्यों प्लीस केट दाउन? शरीर को बढ़ने के लिए हड्डियों का बहुत बड़ा योगदान होता है जिसके शरीर के हड्डियां बढ़ती नहीं है वो इंसान नाटा रह जाता है इसलिए शरीर का बढ़ना आप लोग कोन है? वैशू से मिलना है मुझे वैशू तो आज कॉलेज आई ही नहीं भाई वैशू आज कॉलेज नहीं आई है हलो बेड़ी हाई डाड़ी कहा हो बेड़ी? कॉलेज में क्या हो डाड़ी? बस कुछ नहीं वैड़ी यो ही मैं बाद बाद करता हूँ ओके डाड़ी बाई कहां थे तुम? तुम्हारे दस मिनट से वेट कर रही हूँ चलो चलो मैं पच्चिस साल से इंतजार कर रहा हूँ तुम दस मिनट में परिशान हो गई वेड़ी से इतना ही प्यार है तो मन में या घर में बसा कर रखना है ऐसे गाड़ी बाड़ी पर चपकाने काने समझे गया? मुझे इनाम बहुत पसंद आशली केरफुली हंडिल करो ओके? भाई वो गौतम एरसल कंपने में इंजिनियर का काम करता है उसके माता पिता? नहीं है भाई और कोई रिश्टदार? वो एक अनात है उसके आगे पीछे कोई नहीं है ऌट एक ते हो एख। पर चेता है मैंने हर तरीके से कोशिश की गौतम पर वैशु से बात नहीं हूँ पा रही अरे गौतम जाकर उनको कन्वेंस करने की कोशिश करो इशु बड़ा होने स्पहले समालो ओई उतर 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 क्या समझ रहा आपने आपको तुम दोनों एक दूसरे को बसंद करते हो आकर मुझे कन्वेंस कर लोगे और मैं तुम्हारी बात मान जाओगा ना तो तुम्हारी मा है ना बाप है ना दीदी है ना भाई ना चाचा ना चाची ना तुम्हारी फैमिली का कोई सदस्ये मेरा कोई नहीं है सर, पच्छिस साल से अकेला ही जी रहूँ वैशु से शादी करूँगा तो उसका परिवार भी मेरा ही हो जाएगा मैं भी आप सब के बीस में बसना चाहता हूँ तुने अपने बारे में तो अच्छा सोच लिया पर मुझे भी तो अपनी बेटी के बारे में सोचना पड़ेगा न अगर मैंने तुम दोनों की शादी करवा भी दी तो आगे चल करके अगर तुम मेरी बेटी की बज़े से हट हुए तो उसकी तरफ से पूछने के लिए मैं हूँ लेकिन अगर तुमने उसे हट किया तो तुम्हारी तरफ से पूछने वाला कौन है कौन है बोलो मैं वैश्यू को शिकायत का मौका नहीं दूगा सर और अगर हुआ तो नहीं होगा सर होगी ऐसी चीज़े होती रहती है मेरी दीदी के साथ भी यही हो रहा है वो भी तुम्हारे जैसे ही बोल रही है एक बात तो कनफम है तुम दोनों की शादी मैं नहीं रोक सकता तुम दोनों बालिक हो लीगली, इमोशनली तुम ही सही हो पर एक बात है मेरे खिलाब जाकर अगर वैश्यू से शादी की वैश्यू तो आएगी पर जिसके लिए तुने वैश्यू से प्यार किया वो फैमिली नहीं आएगी तेरे और वैश्यू के शादी के अगले सेकेंट वैश्यू मेरी लाइफ से निकल जाएगी ये सब मैं तुम्हें डराने या धमकाने के लिए किसी तरह तुम दोनों को अलग करने के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं अपनी जान से भी ज्यादा प्यारी बेटी की कसम खा कर गह रहा हूँ मैं जितना प्यार करने में सिंसियर हूँ अगर मैंने एक बार सोच लिया तो नफरत करने में भी उतना ही सिंसियर दो मिनट तुम मेरी जगए आकर सोच समझ कर फिर फैसला करना तुम या इन सब बातों से तुम्हें क्या लेना देना है अगर ऐसी सोच रखते हो तो चलो, अभी डिरेक्टरी मेरे घर चलो, मर्द की तरह वैशू के ले जाओ, तुम्हें कोई नहीं रोकेगा फैसला तुम्हरा, वैसू शिसादी करके तुम उसे अपने जैसा अनात बना देगे या तुम अपने रास्ते में चले जाओगे उस तरफ या इस तरफ सर प्लीज सर नौ, उस तरफ या इस तरफ हलो, तुम पर कहां तक भरोसा कर सकता हूँ आप उस हालत में नहीं है सर, आपको जो अच्छा लगता है वो कीजे 25 साल पहले जैसे मेरी जिन्दगी थी, अभी भी वैसे ही है सर सभी खुशी के लिए प्यार करते हैं, फ़र मैंने परिवार के लिए प्यार किया हमेशा मैं सोचता रहा, जिस लड़की से मैं शादी करूँगा वो कैसी होनी चाहिए मुझे नहीं पता था कि लिड़की के पसंद करने के बाद मुझे यसा प्रब्लम आईगी मेरे प्यार में स्वार था सर, इसलिए हार गया तुमने चाहे किसी भी मतलब से प्यार किया हो, पर तुम्हारा प्यार तो सच्छा था ना वैशो ने नाश्ता किया? नहीं जी, रात में भी उसने खाना नहीं खाया वैशो वैशो ये क्या है बेटा? वो तुम्हारे लिए सही नहीं है तुम अपनी लाइफ को अच्छा देखना चाहती हूँ तो मेरी बात मानो ऐसी बात नहीं है मेरी पीछे दो-तीन महिनों से पागलों की तरह गूमने की वज़े से मैंने उसे प्यार नहीं किया डारी वो जो भी कमिटमेंट करता है, पूरा करता है शादी के बाद कमिटमेंट टाइफ हस्बेंट के साथ-साथ हर चीज़ शेयर करने के लिए उसके पूरे परिवार का होना भी जरूरी है तुमने प्यार करके गलती किये, ये नहीं कह रहा हूँ मैं तुमने एक अनाथ से प्यार किया, वो गलत है जो भी हो डाडी, मैं उसके बगए नहीं जी सकती तुम नहीं जी पाओगी, पर वो जी लेगा मैंने उससे कहा, दो मिनट में तुम फैसला करो मेरी जगे रहकर कि तुम्हारी शादी मेरी बेटी से होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए वैशू नहीं चाहिए ऐसा बोल कर चला गया मुझे नहीं लगता डैड हाँ तुम्हें क्यों लगेगा अगर तुम मेरी बेटी होती न तभी तुम मेरी बातों पर यकीन करती रुको अभी बात करता हूँ हलो हलो तुने जो बात मुझसे कही थी वही बात वैशू को भी बोलो ये लो हलो इस स्पीकर आउन करके बात करो वरना इससम मुझे विलिन समझेंगे बोलो हलो गौतम बोलो वैशू क्या तुमने जैडी से वैसा कहा है हाँ वैशू पागल हो गय हो गया तुम बोल क्या रहे हो तुम्हारे पापा सही कहा रहे है उनकी बात मानो मतलब मतलब कुछ नहीं तुम्हारे लिवा ही सही है ना प्यार को समझा मेरे तुने तो क्या करूँ बोलो मैं क्या करूँ सव तुकडे किये हैं तुने दिल के जिसे जोड़ा मैंने बड़ी मुश्किल से बरबादियों की राह पर बेजा मुझे तुने तेरा शुक्रिया यारो मैं दिवाना इस खेल को नहीं जाना इलतिजा है मेरी ऐ सुनो यार करना ना कभी किसी से प्यार इलतिजा है मेरी ऐ सुनो यार करना ना कभी किसी से प्यार मंदिले थे रास न थे शाथ न दिया कदम तो क्या करूं माजी भी था किनारा भी था हाथ न दिया सनम तो क्या करूं समझा नहीं जूटी चाहत तेरी क्या करूं आखिर दिल मेरा ना था चाहा था तुझको इस सिंदगी से ज्यादा जाना ना जाना मैं तेरे दिल का इराना यारो मैं दीवाना इस खेल को नहीं जाना इलतिजा है मेरी ऐ सुनो यार करना ना कभी किसी से प्यार इलतिजा है मेरी ऐ सुनो यार करना ना कभी किसी से प्यार जीने के जो ख्वाहिश थी तेरे साथ साथ वो चली गई है यार भी है मैफिल भी है फिर जाने क्यों सूनी सूनी गली है ते नतिक जितने हमारे ये दिल आज उतना इतन से हुआ मसला चाहा था तुझको इस जिन्दगी से ज्यादा जाना ना जाना मैं तेरे दिल का इरादा यारो मैं दीवार ना जिस खेल को नहीं जाना इलतिजा है मेरी ऐस सुन यार गार्णना कभी किसी से प्यान मैं यूस चले जाना चाहता हूँ सर ये हचानक क्या हुआ क्या हुआ यार उसके डैड़ी उसकी शादी मुझसे नहीं कराना चाहते है कोई बात नहीं ये ललकी छुट गई है तो कोई बात नहीं बेटर ललकी, बेटर फैमिली इसका मतलब है कि वो तुमारा का इंतिजार कर रही है पंद्रा दिनों के अंदर जाने के लिए तियार हो जाओ गेट रेड़ी टू फ्लाइड भाई एक बात कहूं वैशू की शादी करा देते हैं अच्छा रिष्टा भी तो होना चाहिए कुछ दिनों पहले एक रिष्टा आया था ना कौन सा वो अलंडन वाला रिष्टा उधना दूर नहीं बेजना चाहते हैं क्यों नहीं बेज सकते हैं वैशू खिशी हम चाहते हैं हमने अल्रेडी उन लोगों से बात की हैं अच्छे लोग हैं अच्छे संसकार वाले हैं लड़का डॉक्टरी कर रहा है यह रिष्टा काफी अच्छा रहेगा भाई ठीक है बुर्वालू एश्कूस मी येस आर यू किंग फिश्यल हो इस बिजे माली येस फाइन इस सिंग्ल राजा गो गो अलो क्यों टेंशन ले रहे हो एरपोर्ट पहली बार आयो गया सपने में भी नहीं सोचा हूगा कभी एरपोर्ट देखोगे ये सब रिसी बोल्ट पकड़ा है तुमने क्यों नहीं पकड़ा वहाँ पर चाकू बेच रहे हैं लूँ क्या सुनो वह सब मैं समाल लूँगा मुझ पर हुकम मत चलाओ चलो पैसे लिकालो मतलब हां बताता हूं हमारे गाओं में बहुत भैसे हैं उनकी वोड़ी है दिमाग नहीं इंडिया में सफाई की कमी है यह लोग और हमें भी केंफ्यूज करते हैं पर हमें हमारी क्लेरी टीमिस नहीं करने चाहिए तो के इसली में कह रहा था कि बूड लेके ख़ड़ा हूं यहूं यह सब हमारे आदमी अदमी मतलब अधकर क्या करते हैं दुखा तो सिर्दब आते हैं क्या दुखा तो? सर, सर, सर ये बम लगाएंगे जब आपका सर दुखेगा ये मसाज करेंगे ये ड्राइविंग करेंगे ये होती है क्लारटी क्लारटी होना चाहिए वहाँ पर नहीं तुम्हें जाकर वहाँ काफी नहीं प्यूंगा इन्हें क्लियर टी बहुत पसंद है याद रखना आए चलिए संदीवी चलिए पेटि का फोन है हलो हाई ड़ेट लड़की कैसी है? सुन्दा रहना ऐसी लड़की पाने के लिए तुम्हें हजारों बार जन्म लेना पड़ेगा तैंक यू सो मच ड़ेट काफी सुन्दर और संसकारी बच्ची है आज के बाद नो गेट टुगेदर सब कुछ खात्म समझे? तुमारा फर्स्ट प्रफिर्फिर्ट्स तुमारी पद्नी को ही ये सारी कंडिसन तुम ओके बोलोगे तब मैं ओके बोलूगा आप और आपका बेटा काफी क्लोज फ्रेंड है शायद हमारे घर में सब ऐसे ही है कोई छोटा बड़ा नहीं है हम लोग काम है कितने भी बिजी हो रात का डिनर हम लोग सब साथ में करते हैं मेरी फैमिली को तो आपने देखा इसकी पढ़ाई और कैरियर तो मैंने इस पर ही छोड़ दिया है सिर्फ शादी की जिम्मेदारी मैंने ले ली है इसलिए हर बात पर ध्यान रखता हूँ मैंने आपके बारे में बहुत सुना है इस ग्रेट प्रिविलिज़ टू गेटिंग रिलेशन विद यू और यूर फैमिली थांक यू थांक यू सो मच मैंने भी आपकी फैमिली के बारे में बहुत सुना है हमारे घर की बेटी आपके घर में बहु बन कर जाएगी तो हमें बहुत खुशी होगी इसी हपते में एक अच्छा समहरत निकाल कर शादी कर देते हैं समदी जी एक पांच मिनट के लिए आपसे अकेले में बात करनी था अगर आपको कुछ लेंदेन की बात करनी है तो आप यहीं बात कर सकते हैं हम सब एक हैं नो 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 इस पर्सनल प्लीस कम वाइनाट चलिए बोलिए कैसे कहूं मुझे कुछ समझ मि नहीं आ रहा है वो क्या है ना इस रिष्टे से हम लोग तो खुश है पर शायद वो खुश नहीं है मुझे लगता है शायद ये रिष्टा उसको पसंद नहीं है जो खुशी आपके चेहरे पर है वो आपकी बेटी की चेहरे पर नहीं है नहीं यह ऐसी बात नहीं एक छोटा सा डिस्टर्बेंस हुआ था पर अब वो सब किलियर हो गया किलियर हो गया है ऐसा हम समझ रहे हैं पर आपकी बेटी की चेहरे से नहीं लगता आज खलके लड़के कैसे हैं आप जानते हैं शादी के बाद भी हैरिस करते हैं ऐसा अक्सर देखा गया है अगर हम आपकी बेटी को शादी करके ले गए उसके बाद कुछ प्रावलम वहाँ पर खड़ी हो गई तो लीगली हम लोगों को बहुत परिशानी हो जाएगी ऐसे मैंने काफी केस देखे हैं आप कुछ ज्यादा ही सोच रहे हैं नहीं जो होने वाला है वो मैं सोच रहा हूँ मैं आपको यहाँ पुश्तास करने या आपको जलील करने के लिए नहीं लाहा हूँ सब क्लियर हो गया है तो मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यह शादी उस लड़के के सामने होनी चाहिए उसके सामने मेरा बेटा मेरी बहू के गले में मंगल सूतर पएनायागा तब ही हमारे पास एक स्ट्रॉंग विट्निस हो मुझे आपसे ये रिष्टा तोड़ना नहीं है इसलिए मैं सब कह रहा हूँ हमारे इस रिष्टे में कोई गलत फैमिन नहीं रहनी चाहिए यो आर राइट आपका क्लारिफाई मुझे अच्छा लगा मन में कुछ रख करके शादी के बाद परिशान होने से अच्छा है कि अभी ही सारी बाते क्लियर हो जानी चाहिए इसी तरह हर बात वो पैनले डिसकस करने वाली फैमिली ही मुझे चाहिए थी मेरी बेटी को वैशो नाम ना लेकर उसे बहु कहा यही बात मेरे लिए बहुत है मेरी बेटी आपके घर में खुश रहेगी ऐसा मुझे लगता है उसे बुलाना पड़ेगा इस बात से मुझे कोई प्राबलम नहीं है सिमा पर वहां तक ले आये हैं हम एक लड़की को अपनी गलती सुधारनी के लिए ज्यादा समय नहीं लगता है पर लड़की के पिता को उसे सुधारने के लिए उसका पूरा जीवन कम बढ़ जाता है ठीक है उसे बुलवा लेंगे मेरी बेटी की खुशी के लिए कुश भी करूँगा मैं नहीं आएगा हो अगले दस दिन में मेरी का जाने वाला है लड़की नहीं देगा यहीं कहता ना तो अब तुम लोगों को क्यों फेज़ा है उसने जाएए कोई हो नहों उसके साथ हम है उसे उसके हाल पर छोड़ देजिए प्यार कोई खिला उना आए उसका बाप हो सकता गुस्से में कहाओ उस पर क्या भीत्रे शैद तुमको नहीं पता चोड़ने का वादा किया था ना और वैसे भी उस लड़की को परिशान करने वाला गड़ने करेक्टर लेस करेक्टर नहीं हमारा दोस्त जाकर बोल दीजिएगा उस्ते तो बताओ बताने क्लिए कुछ नहीं है अगर वह आने क्लिए रेडी हो भी जाएगा कर दो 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 कि अब तुम खुश होना तुमारी आखों के सामने शादी करने की जरुरत मुझे क्यों आ पड़ी है अगर इसे तुने अडवांटेज में लेकर कही अगर मैं अडवांटेज लेने वाला होता तो आप अब शयद मुझे ऐसी बात नहीं कर रहे हैं अडवांटेज तो आप ले रहे हैं हाँ सर तो उस लड़की को तुमने छोड़ क्यों दिया इसकी क्या वज़ा हो सकती है प्यार की असले छोड़ दिया सर अपनी पिरिमका की शादी अपने आखों के सामने देखने के लिए तुम तयार हो गए उम्मीद करता हो कि तुम दुबारा उसकी जिन्दीगी में कभी नहीं आओगे मुझे विश्वास है आखिर में अपनी गौतम की वज़ा से हफते पर फिरी फूट फिरी बेट घर तो बहुत बढ़े हैं यार हाँ बिलकुल विश्णु जी जैसे by बेट बेटो इधर बेटो इधर बेटो मेरा नाम विश्वास है काउं सानाथ विश्वास फ्रॉम लंड़न ऊ सर जानने के लिए पूछ रहा हूं किया आपके शहर में लड़किया खतम हो गए जो यहाँ आप पड़ा शादी के लिए हो जकता है खता मोगई हो दो हजार दो था मैं कबडी खेलने के लिए करनूल गया गाउंडर इंडी बुक सेंटर के पास खड़े होकर बात कर रहा था तभी एक लड़की पीछे भागता हुआ है मैंने कुछ नई सोचा जाकर एक खेज कर दे दिया वो लड़की आकर मेरे पीछे खड़ी हो गए उसको मारने बात पता चला उसका नाम बुल रेड़ी है और वो एक बहुत बड़ा फैशनिस्ट है फिर भी मैं डरा नहीं और उस लड़की का हाथ पकड़के भागा उसके बाद उसके बाद उस लड़की को ले जाकर वैज़ा के लाइट हाउस में छुपा दिया तब वो बताई मेरा नाम सपना है मुझे अमेरिका जाना है बस अमेरिका जाने की भी तैयारी कर लिया दस दिन भी पूरे हो गए सपना को लेगा एरपोर्ट की तरफ निकला मुझे नियू कैप सिभ खरीद के दिया बाइक की एक मार्तस में पता चला की वहां से सपना नहीं मेरा दिल जा रहा था पर मेरा प्यार उसके अमेरिका एक रास्ते में नहीं आना चाहिए सोच कर उस नड़की को मेरिका भेदिया सर मैं अपने प्यार को अपने दिल में ही दबना दिया सर सुपर लव स्टोरी सुपर लव मैं अपनी वाइप को बता हुआ जाके जाए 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 से रूला दिया तुने नर क्लेर की तार हैने पर एक काफी भी नहीं पीता है फिल्म और रियल लाइप में फर्क नहीं समझता ये गौतम ज़रा सोचो तुम बहुत गलत कर रहे हो मैंने किसी को धुका नहीं दिया उसके अच्छे के लिए उसको छोड़ दिया पर अगर वैशू तुम्हारे सामने आकर आखों में आखे डाल कर पूछेगी तो क्या जवाब दोगे मैं तुम्हारे पीछे पड़ी थी क्या मेरे घर में ये सब नहीं चलता कहने के बावजूद भी लफ सिंसिर है और मैं सब कुछ खुदे संभाल लूँगा अब सब के सामने मुझे पागल बना कर खड़ा कर दिया ठीक है अब जो हुआ सो हो गया मैं तुम्हारे बगर नहीं रह सकती चलो पहले यहां से चले जाते हैं फिर बाद में वो लोग खुद ही संभल जाएंगे एई मैं तुमसे बात कर रही हूँ मुझे भगा कर ले जाने के लिए कह रही हूँ इस तरह पत्थर के बुद की तरह क्यों खड़े हो चुप रहो, भगा कर ले जाओ, तुम्हें कहां भगा कर ले जाओ मैं तुम्हें अकेली को भगा सकता हूँ मैं पूरी फेमली को भगा के कहा ले जाओ और वैसे भी मुझे एड़्जास्टो कर मिलने वाली फेमली नहीं चाहिए मैं बचपन से ही सारे रिलेशन के लिए तरस रहूँ मुझे तुम भी चाहिए और तुम्हारा परिवार भी चाहिए इन दोनों में से कोई एक मिले ये मुझे मन्जूर नहीं तुम मुझे इस तरह मजधार में छोड़ रहे हो इसका मतलब तुम्हारा प्यार सच्चा नहीं प्यार का मतलब यह नहीं है वैशु कि हम अपने बारे में सोचकर ही प्यार करें हमें हमारे प्यार के साथ अपनों की इज़त कभी ध्यान डखना चीह वैशु पबली गाउं की निवासी, श्री राधू की पत्नी, यद्दू जी की बेटी वैश्णुवी की लंदन गाउं के निवासी पंडी जी, लंदन जो है वो एक छोटा सा पहाड गाउं नहीं है, वो एक बड़ा शहर है शमा करिये, वो आदत हो गई है ना लंदन के रहने वाले श्री विश्वनाज जी करे गलोते पुत्र की मंगनी आज की जा रही है, अब आप लोग भल का अर्दान प्रदान कीजिए ची-ची, पानी चेंज हुआ है ना, इसलिए थोड़ा सा इंफेक्शन हो गया है अब विवा का मुहरत बताता हूँ, आने वाले फागुन मास में शाम को साथ बचकर के पंदरा मिनट पर सुब मुहरत निकाला गया है अब दोनों परिवार इस शादी की धूमधाम से तैयारिया करें, अब आप लोग खड़े ओकर के एक दूसरे को बधाईया दें अबे, दुनिया में तेरे ये सब मुर्ख कोई नहीं होगा, कितनी प्यारी लड़की ही हो, कैसे छोड़ने का मन कर रहा है वैशुक अपने माइंड से निकाल दिया कहाना, दुबारा ये टॉपिक मत निकलना बरबाद होने को लिखा है, तू क्यों हवारी बात सूनेगाई अंकल उंकल चलो न हमारे से हाउजी कहलो ऐ हम क्यों खेले हाउजी, घिनके पास बड़े बड़े ख़र है, वो खेलेंगे हाउजी हाँ जी खेलेके लिए बोला. चल यहाँ से नहीं तु मारूँ गा को अगा. मारेगा. हमने कापी लोगारा हुँँगें. निकल रहे. असे शॉट as आ느रोगे शॉट नहीं इसका नाम हुँगे ब्तॉक इस़े हो छॉट कहते हैं. इसका नाम टेकईळा है। अच्छा लगता क्या? बहुत अच्छा लगता है By the way, my name is James Corner James Cameron तुभ डिरेक्टर है न? वो फिल्म का डारेक्शन करते हैं, मैं लाइफ का डारेक्शन करता हूं ब्रोकर है रे हलो मंगी दुबारा ब्रोकर बुला तो तुमारी बत्ती सी निकाल दूगा सेटलर कहने का क्या कहने का? सेटलर हाँ, that's good साले साथ तुमारी बेहन एक दूजी के लिए हम किसी से कम नहीं एक कमरे में बंद है क्या? मतलब? अरे प्यार मोहबबत, इश्क सपना ऐसे पूछने सच्छा है कि किसी तरह हेल्प करो? कर सकता हूं वाट इस तू लेट तो हमारे दोस्त का क्या हल होगा? होगा क्या? बंबे में वो लंबे बाल बाले गयक का नाम क्या है? हमेश रे शमिया हमेश रे शमिया जलक दिखला जा जलक दिखला जा एक बार आजा, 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 आजा आजा सुनो, तुम्हें लड़के की पिता से डर लगता है ना? काय का डर? मेरा कमीशन हाथ में आने के वाद वो कौन, मैं कौन? कुछ भी बोलो, तोड़ा तो अच्छा ये ना? अच्छा? वो इतना अच्छा है क्या? बरतर, इंसान दो प्रकार के होते हैं एक शिट बुलशिट एक्ज़ेक्टली जो इंसान शिट होते हैं वो मेरे जैसे आगे बढ़ते हैं जो बुलशिट होते हैं उनको निम्मक की तरह चक के देखना पड़ता है उनमें से ये वो नाम के लिए लेंडन में रहता है वो तो एक लिवर है तो में तो मुझे ऐसा क्यों समझ रहे हो बसी हुए दारू ज्यादा होने को जैसे समझ रहा हूं वो भी यही सोच रहा होगा सबैसोरी बोल दूंगा अभी खेल घतम दुकान बन इसी में तो मज़ा है अरे थोड़ा सो मुझी भी दोचा मुझी से बाग रहा है सर रात में मैंने कुछ उल्टा सीदे बोल दिया क्या गलती होई सर कोई बात नहीं चोड़ो सर रात में मैंने कुछ बोला न मैंने बार-बार एक ही बात को हनुमान चाली सागी जासे पड़ा रहे में मज़ाव गुळा रहे क्या मैं आपसे माफी माग रहा था ठीक है एक काम करो बोलिए एरपोर्ट जाओ मेरा लड़का आ रहा है, उसको लेका रहा हो लड़का यानि चंदरबाबू आ रहा है मेरा लड़का आपका लड़का ठीक है सर इडियट ए रवी कुमार नहीं याकू याकू वो तुम्हारे लिए फोन है सर फ्लाइट तो आगई आपका लड़का भी तक नहीं आया आएगा कब आएगा सर कब आएगा मुझे पता नहीं पता भी होगा तब भी मैं नहीं पता हूँगा तुने कुछ जाद ही परिशान कर रखा है मुझे तुझे बहुत चर्वी चल गए यह ना दो-तीन दिन वही पढ़ा रहेगा तो चर्वी उतर जाएगी तरी किससे कैसे बात करते हैं यह पता चल जाएगा तुझे सर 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 मेरे पास ज़्यादा पैसे भी नहीं है खर्च के लिए तो जाकर किसी की मा क्यों मैंसा आप गाली दे रहे हो मैं ही एड़जेस्ट कर लूँगा अगर तुम मेरे लड़के को साथ में नहीं लाए तो मैं तुम्हारे खिलाफ चीटिंग केस करके तुम्हें अंदर डलवा दूँगा ऐसा मत कीजिए सर मैं आपके लड़के को लेके ही आऊँगा मैं तब तक यहीं रहूँगा फोन अक बस बस गौतम जॉइंट फैमली के बारे में तुम्हारी क्या ओपिनियन है इससे पहले अच्छा हुआ करता था सर पर कुछ लोगों से मिलने के बाद गलस साबीत हुआ सर हाँ गौतम तुम्हारा लब फैल हो गया अब तुम किस से शादी करोगे किसी से क्या करूँगा जिस से प्यार के उसी से शादी करूँगा कैसे? कैसे भी कैसे किया मतलब? किलियर करो इस बात को क्यो भई? दोसरी लड़की से प्यार करके तो क्या मार दोगे उसे अगर वो भी फेल हुआ तो क्यों फेल होगा क्यों फेल होगा क्यों फेल होगा जी बस आप लोगों की सक्सित भी लेगा हम लोग फेल होते रहेंगे हमारे नसीब इतने खराब हो गए घरबार ऐसे लोग मिलते रहते हैं अरे इतना सीरियस क्यों हो र पता होता तो यह सब पता होता पता नहीं कहां पैदा हुआ है और उबर जैनात आश्रम में बड़ा हुआ है यह सब संसकारी बाते से कैसे पता होंगी यह तो अनात हुआ हुआ है सर एक छोड़ी सी बात है मुझे रीत रीवास पता नहीं है यह बात मैं मानता हूँ किसी के घर दावाद के लिए जाते हैं तो पता आगे की तरफ मोडते हैं यह बात तो मुझे पता है जैसे आपको अपनी इज़त प्यारी है वैसे मुझे भी अपनी इज़त प्यारी है इस कि तारे टूरिस तो जलिके आप यह क्या कर रहे हूं कौन चाहिए हम तुम क्या हाऊ-अए-अ あऊ-अँ-आऊ आऊ-अइव कौन चाहिए पूच रहे है एई एई यह क्या कर रहा है PacificTakeORA क्या चापिशन तूम क्रोड कर जैने आने वाला है सर सुछ बचले हें जाइए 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 तु है कान रे? मैं हूँ रोयल बंगाल का टाइगर मिस्टर रोय ओ, दो हजार आठ दोनों एक ही कॉलेज में बीटिक पढ़ाई के लिए जाइन हुए ओ, फिर तो बहुत रोमांस हुआओगा रोमांस? कहां का रोमांस? जो एस्टडी बूथ हम दोनों के मिलने का कारण है वही एस्टडी बूथ हम दोनों के जगने का कारण है कौन सा वो, गॉंडा बुक सेंटर? नो, नो, हमारे कॉलेज के पास भी एक एस्टडी बूथ है डेली में उस एस्टडी बूस से गीता के साथ बात करता था वो गीता कोन है? मेरी माँ ओ आपने जैसे मेरे बात तर विश्वास किया उसने नहीं किया कौन है गीता? गीता कौन है? हर बार ही सवाल अग्जाम पास आने पर पेड़ के नीचे बैठकर पड़ते समय हवा लगका साड़ी सरग गई कमर देख लिया क्यों? अगर आपको देखेगा नहीं देखोगे? क्यों नहीं? लंडन में काफी देखे में उसी तरह मैंने भी देख लिया पर ऐसे देखना गलत है बस इसलिए एक फुल बोतल मार के सपना के घर में जो मेरी तस्भीर लगी थी उसको जाकर फाल कर फेग दिया पीरो तुम्हारे प्यार में सच्चा आई थी सपना तुम्हारे प्यार के लिए जरूर लोटेगी तुम्हारी कानी सुनकर मुझे रोना आ रहा है पर क्या करो, मज़े समझ नहीं या रहा है जाकर भावी को बताए, ये काफी इंटरेस्टिंग है ना लविस्टोरी जाहिए एक हो गया, खुश भी हो गया अगर इसने नेक्स्ट पूछा थो सिंगहम सिंगहम जाव बाव जाव पिता के गले लवाँ सर, सर, विश्वनाजी मुझे, तुम मुझे पकार रहा हो क्या? उस दिन नशे में बहुत कुछ बोल गया था सर कितना भी पिया हो, इनर वाइस तो वही है ना? सर, कुछ पैसे हो तो दे दीजिये, मैं निकल जाता हूँ कैसे पैसे? मेरा कमीशन, सर कितना? एक लाख रुपए दे दूँगा तो कहा जाओगे? मैं कहीं में जाओं, सर, आपके लिए लाख रुपए कोंसी बड़ी बात है, सर वैसे भी इंगेजमेंट से लेकर फर्स्ट नाइट एक तुम्हारा एंवल्मेंट होता है, तुमने इसा बोला था ना? वो तो मैंने यूही कह दिया था, फर्स्ट नाइट में ब्रोकर का क्या काम है? ब्रो, ब्रोकर? हाँ सेटलर कहा था तुमने? तुम्हारा पैसा बैंक में है, समझाओ बैंक पर मुझे भरोसा नहीं है, सर लेकिन मुझे केश्टमर पर भरोसा है तेरी तो जाए साब, अंदर जाके सबसे गले मिलिए इसकी मौकियों नमस्ते और छोड़े ससर जी चोड़ी सास अरे किसे खुण रहो? वैशू? अंकल, अगर मैं वहीं जाकर मिलनूं तो बुरा तो नहीं मानेंगे बेटी धराना तो? हाँ पिताजी दीदी कहां बार है? दीदी उपर है इसके साथ जाओ हाई, तुम्हारा नाम क्या है? उशा गोड़, कैसी हो? सॉरी, बीना पर्मिशन के आपके रूम में चलाया मगर आपके डैड ने पर्मिशन दी है आयम रभी आपने नाम नहीं बताया? वैशनवी वैशनवी बहुत सुंदर नाम है उससे ज़्यादा आप सुंदर है हेलो मैंने आपको कॉंपलिमेंट दिया थैंक यू एक्चुली लोग कहते हैं कि गाओं के लड़कियां काफी शर्माती है बट मैं एकदम खुले विचार का हूँ अगर तुम कुछ कहना चाहती हो तुम उससे कह सकती हो मुझे आपसे शादी करना बिलकुल भी पसंद नहीं मैं और इगौतम नाम के एक लड़के से प्यार करती हूँ जबरदस्ती मेरी शादी आपसे करवाई जा रही है प्लिस ट्राइटो अंडरस्टैंड शादी के बाद मैं आपके साथ अर्जस नहीं कर पाऊंगी ओ गौड मैंने आपसे कुछ का आपने अपनी किताबी खोल दी ओके मैं शादी से इंकार करूँगा बट मेरे इंकार करने से तुमारी शादी तुमारे डैड उस गौतम से कर दें कि क्या गरेंटी है सो मैं आपको क्यों छोड़ो लेट में भी शल्फिस्ट मंडम में मिलते हैं क्या ज़र आराम से बैठकर हिसाब कर रहे हैं बहुत सारा कैशाना है पैसा मांगते हैं अबक सब लोग आँख दिखाने लगते अकड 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 दिखाते हैं तो कुछ करते जो नहीं देने को तैयार नहीं पैसे के बिना बहुत प्रबलम होता है वो मुझे एक लाग देते अम्बानी की लड़की के साथ उस लड़के की शादी करा देता अब तक सोहारात भी हो जाती तुम लोग ये बात मेरे को पहले ही बता देते इनकी शादी में उस लड़की से करा देता यह कुफली लंबू उस लड़की के लाइख है क्या वो जो आ रहा है देख उसके बाप को देखो इसको देखो कैसा लग रहा है वाट जेंग कोई डिस्क्षिशन चल रहा है हाँ समारी बार या बात चल लेए लंडन पे तुम क्या कर रहे हो हाँ है हाँ है अलो हाँ हाँ गौतम या वाइशो से मिला वो नाम के लिए मुझसे शादी कर रही है मगर दिल तुम्हारे पास है नहीं ऐसी बात नहीं है तुम ग्रेट हो बॉस उस परी को क्यों छोड़ दिया मैं तो बस यही सोच रहा हूँ कि वैशों को साथ कितनी जल्दी शादी हो जया उसे लेके लंडन चला जाओं इन हैपी मुमेंट्स में इतनी देर नहीं लगाता इंडिया है ना अगर यहीं लंडन होता तो अब तक मैं कपका सुह अगरात मना लिया होता क्यों लंडन इंडिया की वराई कर रहे हो तुम्हें यहां के बारे पता नहीं है उससे खतरनाक लोग यहां है यहां के भाई-लोगों को नाम ही सना नहीं नहीं सना नहीं मैं बताँगा शाम को तुम तयार है ना वहाँ इस देश का जलबा देखना सिंगापुरे सोलापुरे मेरी जबानी है कोलापुरे सिंगापुरे सोलापुरे मेरी जबानी है कोलापुरे सपने में ना जाने इतने दिवाने चुप चुप के क्या क्या करें शीला से कम सिंखे मेरी जवानी इसकी में शीला और उसकी दिनन और कोई मुझे बोले रहाई मेरी बिलो तेख मुझे आशिक का जिया लल जाए रहा वस्ट सेक्सी ये फिगर देख हीरो इंसे कम नहीं डेट मेरा मांगे मुझे सलमानी भोनी मांगे ओटोग्राफ सेटिमें चुडा है ता बोला मुझे कई बार शारुपान केलेंडर पे मेरा फोटो लगाने को ब्लांक छिक देने को है तयार मालिया इसना कंफ्योजन है हिला हुआ हुआ शिस्स्टम है पीचह करा कबसे एडन मफिया आयो रामा, सिंगापुरे, सोलापुरे, मेरी जवानी है कोलापुरे जब चाहू दावा है मुंबाई या कश्मीर बॉंड पे मैं लिखवा लू लुकाथा पीछे है दिल्ली दीवाणी है पटना सहर की मैं उड जानो बचल बीवाना है देवगन का कहना है मेरी जवानी है फूरी पेडरोल किसको सभालू किस्ति किसको सभालू आक्षय का घुपे नहीं है खड़रोल आयो रामा, आयो रामा, आयो रामा, आयो रामा, आयो रामा, सिंगापुरे, सोलापुरे, मेरी जवानी है कोलापुरे, सिंगापुरे, सोलापुरे, मेरी जवानी है कोलापुरे, सिंगापुरे, सोलापुरे, मेरी जवानी है कोलापुरे, सिंगापुरे, सोलापुरे, मेरी यह मेरी जवानी, हाद मुझा इसकी में शीला और मुस्की, हाद मुझे मुझे भूले रहाए मेरी भिल्लो, तेख मुझे आशिक का जिया लेल जाए रहा क्या ही है, मैं घर से आगे हूँ, चलो, कहीं भी चले जाते हैं, कहीं भी, प्लीज कॉतम, प्लीज, मैंने काफी ट्राइ किया, मुझसे नहीं होगे, मैं किसे और के साथ नहीं जी सकती है, सुरी वैशू, मैंने पहले ही कहा था कि मुझे ऐसी कोई टेंशन नहीं है, प्यार में भाग के जाना ये बाते काफे इंटरस्निक लगती है, हमें अगर खुशी से जिंदगी गुजारनी है तो, वो हमारे शादी के तरीके पे परिवार की खुशी के लिए मैं किसी के साथ भी शादी नहीं कर सकती, तुम लोग इससे समझाते क्यों नहीं, तुम क्या पागलपन कर रहे हो, तुम्हें खुद पता नहीं, ये क्या है, इतने दिनों तक फेमली वाई लड़की चाहिए कहाना, अब मिल गई है तो लेकर जाता क्यों नहीं, इसके बाप ने कहा तुझा अपनी लड़की नहीं दूँगा, और जब ये खुद आना चाहिए अपनाता क्यों नहीं, वैशू, तुम जाओ, ये क्यों नहीं जाता हम लेकते हैं, अब तुरुक, किसका दुख है, कैसा दुख है, दुख क्या होता है, इस दुनिया में जब इंसान परिवार के बिना अकेला जीता है ना, तब उसी को पता होता है कि दुख क्या चीज़ है, वही असली दुख है, जो दिल के करीब होते हैं, जब वो सारे लोग हमसे रूट जाते हैं तो बहुत दुख होता है, तब मनी मन में हम अपने आपको क मैं इसको अपना कर इसके परिवार को दुखे नहीं कर सकता, मतलब प्यार करने से पहले तुमने ये सब सोचा क्यों नहीं, अरे गलती हो गई मेरी मा, गलती हो गई, मैं फिर कहता हूँ, मेरा फीचा छोड़ दो, मुझे भूल जाओ, चलो जाओ, तुम मुझे भूला अज़ाओ कियो, जाओ किया है, मुझे गलती है। यार, उन्होंने मुझे अपनी जेगे खड़े ओकर दो मिनिट सोचने को का, मैंने सोचा, अगर वो भी मेरी जेगे दो मिनिट खड़े रहकर सोचते, तो उन्हें भी मेरे दर्द का एसास होता, साथ फेरे लेने तक मुझे उमीद है यार, पर मैं उस होप को, वैशु को नही नहीं बता सकता, यार, अगर ऐसा कुछ होकर उसे शादी करके जाना पड़ा, तो वो खुशी-खुशी जानी चाहिए, दर्द सेहने की तो मुझे आदस सी पड़ गई है, सुनिए, कल शाम साड़े साथ बजे तक दूलहन को अच्छी तरह से तयार कर दीजिएगा, उसी तरह दूले को भी तयार कर दीजिए, क्योंकि विवाह से पहले गोरी पुजा कराना आवश्यक है, तो कीजिए न, कर सकते हैं, पर बुवा, अगर कोई बुवा नहीं होती त चल जाता, लड़की की बुवा है, ये सबशुबकार बुवा को ही करना पड़ता है, क्योंकि बुवा ही पहला आश्रवात देती है, वो नहीं आएंगी, अगर मैं खुद जाकर बुलाओं तो भी नहीं है, बीन बुलाए मैं चली आई हूँ, दीदी, आजा, चलहट, कैसी दीदी, तुम काट नहीं बेजोगे, तो क्या मैं नहीं आऊँगी, बीटी को मैंने गोद में खिलाया है, उस पर मेरा भी हग है, दीदी, ऐसी बात नहीं है, दीदी, क्या बात नहीं है, दीदी को तू भूल सकता है, मैं अपने भाई को नहीं भूल सकती, वैशु कहा है, आई नवी बीड़ी जीजा जी भी आते तो अच्छा होता जीदी मैं तो बेशरम बनके यहां आ गई पर तेरा जीजा यहां नहीं आने वाले मुझे माफ कर दो दीदी आपकी बात को मैंने एक बार फिर ना किया मैं वही गलती दुवारा नहीं दो रहना चाहता था इसलिए मैंने आपको ना कर दिया हमारी नाराज़की ठीक है मगर वैशू से तो मैं नाराज नहीं हूँ वो गौतम छोटी बच्ची है वो तो दीदी उसे क्या समझ में आएगा बाद मैं खोदी सब समल जाएगी आप बड़ा दिल करके आई होना यही मेरे लिए काफी है उस दिन मेरी इतनी बेज़ती होने की बात मैं तुम्हारे दर्वाजे पर कभी नहीं आना मैं यहाँ सर्फ कौतम के लिए आई रगुपति नाइडू जी के घर से आया हूँ वैशू की शादी के बारे में आपसे बात करने के लिए उसके अलावा कोई और बात कहो मुझे और बेज़त नहीं होना है तुम मेरे भाई को कैसे जानते हो मेरा नाम गौतम है मैं और वैशू एक गुस्थे से प्यार करते हैं फैमिली ना होने के कारण आपके भाई ने मुझे ठुकरा दिया गलती मेरी है आपके भाई की यही जानना चाहता हूँ मेरे भाई से कोई गलती नहीं हो सकती गलती की है यह आप भी जानती है और यह वो भी फील कर रहे है जैसा आपके साथ हुआ वैसा उनकी लड़की के साथ ना हो इसलिए मुझे नहीं अपनाना चाहते तुम्हारी जो भी नाराजगी है वो तुम्हारे अपने भाई से है वैशू से नहीं है न वो जवरजस्ती अपनी बेटी की शादी किसी दूसरे के साथ करा रहे है यानि आप उसके बुलाने पर आई हो मेरे हां तुम यही समझ लो तुम अपनी भाई को समझाओगी तो वो खुशी-खुशी तुम्हारी बात मान जाएगा ये बात अगर मैं उन्हें बताऊंगा तो वो कभी नहीं मानेंगे उसके कहने पर ही मैं यहां आई हो दूसरों के भाउनाओं को समझो तो प्यार करने वालों का दिल तोड़ना बहुत बड़ा कुना है उससे तुम अपना लो अगर मैं अड़्वांटेज लेने वाला होता तो आप शायद मुझे ऐसी बात नहीं करने जिसा अड़्वांटेज तो आप लेए किसी से क्या करूँगा जिससे प्यार के उसी से शादी करूँगा किसी से क्या करूँगा जिससे प्यार कि उसी से चादी करें। जादी की पूरी तैयारी हो गई है अच्छी बात है। सुनिए यहां खड़े रहने से अच्छा मंदिर के फेरे लगा लीजे बेटी के लिए अच्छा होगा। मेरी बेटी के साथ और के अच्छा होगा। मैंने जहां चाहूँ उसकी शादी हो रही है। आपकी सक्सेस में आदा हिस्सा गौतम का भी है। चली। आए दामाजी बैठेंगे। नहीं आप बैठेंगे। वैशु को अपने दोस्तों से मिलाना चाहता हूँ। अरे उसमें क्या। जाओ बैटी जाओ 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 ले जाओ। नो प्रब्लम। गाइस। है बड़ी। वाट्सप मैन। माई गर्ल वाइफ वैफ वैशु। नाइस नेम यार। क्या यार। अपने वाइफ का नाम खुद ही बताएगा। वह हमसे बात नहीं करेगी। ऐसे कोई बात नहीं है। वैशु। मिट माई फ्रेंड्स। हाइ। हाइ। तुमारी वाइफ तो पुरी तरह भारतिय नारी लग रही है। यह तो बहुत खुबसूरत है यार। थैंक्स यार। हम तो तुमसे बात कर रहे है। तुम्हारी नजर कहीं हो रहे है। क्यों वाई। क्या बात है। वैशु। तुम जो। तेरी तो लाट्री लग गई यार। कमान बड़ी। यह तू लगी। किस लिए। यूर वाइफ। तू सेक्सी यार। ऐसी बीवी अगर मेरों को मिल जाए तो मैं धिर्रात पढ़ा रहा हूं उसके साथ। तुमने महाबारत नहीं पढ़िये के दानवीर करन था। क्या कौन करन। छोड़ो यह साब इस यूक के करन है। मेरी बीवी को सेक्सी का तो तुझे प्रॉबलम क्यों हो रही। पत्नी को सिर्फ पती ही सेक्सी रूप में देख सकता है। पूरे गाउंवाले नहीं। तू इतना क्यों जल रहा है। तेरी नियत तो खराब नहीं है। भाई, बाहर रवी गौतम जगड़ा करना है। मैं उससे प्यार करता हूं और उसके बाप के कहने पर पीछे हटाऊं। मुझे नामर्द मत समझना। उसके पिताने इजज़त से मुझे यहां बुलाया, इसलिए मैं आया हूं। एक बास समझा देता हूं। उसकी इज़त पे कोई भी किचड उचा लेगा। तो उसे शादी के मंड़प में घुसकर ही मारूँगा मैं। खौतम। आईए सर। इसको वैशू की एमियत नहीं है सर। इसकी सामने इसकी दोस्त लोग ने। इसलिए मैंने। क्या कर रहा है रे। मेरी पर्मिशन के बगर मेरी फैमिली से मिलना। उनको इंप्रस करने की उकोशिश करना। इस जन में मैं तेरी सूरत भी नहीं देखना चाहता था। पर उसके पापा के कहने के बाद तुझे यहाँ पर क्यू बुलाया पता है। तो इस से प्यार करने के गालती की सजा मेरी बेटी को कभी भी मिल सकती है। इसलिए। शादी के पहले ही सब कुछ के लियर करने की समयदारी एक पिता होने के राते मुझ पर है। इसलिए। पसंद ना होते हुए भी मैंने तुझे बुलाया अपनी आखों में पट्टी बाद कर। अब मेरी परिक्षा मतले। प्यार का मतलब क्या होता है तुझे पता है। जूटी मुडी बाते सुना कर लड़कियों को अपने चाल में भसाना प्यार नहीं होता है। जब मैं कहीं बाहर जाऊं अगर मुझे कुछ हो जाए। मेरी पत्नी के साथ मेरा पूरा परिवार होता ऐसा जो भरोसा है, वो प्यार और वो भरोसा तेरे पास नहीं है। तुझे वैशु से तो क्या किसी भी लड़की से प्यार करने का हाग नहीं है। सॉरी बेटा, इसकी गलती की वज़े से मैं माफी बांगता हूं। सॉरी, सॉरी एवरीबडी, आजो बेटा। अभी तक जो हुआ काफी है, चुप चाप चल। वैशु साथ अच्छा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, यही चाहता था था ना। उस तक भगा ले जाता तो आज यह दिन नहीं देखना पड़ता। क्या यार तो, कभी प्यार करता है, कभी ठुकरा देता है, मेरी समझ में नहीं आता तेरी बाते हैं। तो अपने प्यार के चक्कर में, अपने दोस्तों से मूँ मत मुड़ो यार। वैशु तुम्हाई लाइफ में नहीं है, यह कन्फरम हो गया। अगर हमें नहीं खोना चाहता है, हमारे साथ चल, चलो यारो। फेर क्यों यहाँ आए? मैं जा रहूँ सर, आपको एक बात बता कर जाने के लिए आयों। सर, एक मिनिट, मैंने जान बुच कर जगडा नहीं किया था सर। वैशु के बारे में कोई गलत बोले था मैं बरदाश नहीं कर सकता सर। उस दिन आप ही ने मुझे कहा था सर। कि मेरी जगे दो मिनिट खड़े हो के सोचो। आपकी इज़त के आगे मैंने सोचा भी नहीं था। और मैं वैशु की जिन्दगी से हट गया। आज आप मेरी जगे खड़े हो के ज़रा सोचिये सर। और फिर फैसला कीजे। उसके बाद तुमारा जो फैसला होगा मुझे मन्जूर है। जैसा मैंने सोचा था वैसा तुम्हें भी ज़रा सोचना चाहिए। इसमें आपकी लड़की की खुशी और जिन्दगी का सवाल है। मुझे उम्मीद है ये सब सोचने के बाद आपको गुस्सा ठंडा हो जाएगा। और आप सही फैसला लेंगे। गुस्से में किसी को भी चुका सकते हैं। लेकिन प्यार किसी के आगे नहीं चुकता सर। मैं बचपन से परिवार का प्यार क्या होता है मैं नहीं जानता सर। इसलिए बड़े परिवार की लिल्की से शादी करके सब का प्यार पाना चाहता था। मेरे ये कदम उठाने से पहले मेरा सापना मुझे इस मोड़ों पे लाके खड़ा कर देगा मुझे पता नहीं था मैंने बहुत से लोगों से भी कहा और बहुत बार कोशिश भी की कोई मुझे नहीं अपनाया सर हर किसी ने मुझे अब तक ठोकरी माराया सर वैशु को अब भी पता नहीं है कि मैं उसे चाहता हूँ मेरा प्यारा अज उसके लिए बहुत बड़ी नफरत बन चुका है ये बात सिर्फ मुझे और आपको ही पता है दिल नहीं माना तो बुआ के पास चला गया इस उमीज से कि वो कुछ कर दे आपने कहा वैशु को मैं हमेशा के लिए भूल जाओं ये तो मेरे जीते जी कभी संबर नहीं है सर आपकी नजर में मेरी ये सबसे बड़ी बूल है लेकिन मेरी नजर में मेरा पैदा होना ही सबसे बड़ी बूल है इसलिए हर कोई मुझे अब तक ठोकरी मारा है वैशु को ये बात पता नहीं चलना चेसर तेरे बिना जीनेंगे जहर ये भी हम पी लेंगे सजा जो मिली है हमको सजा ये भी हम सहलेंगे हाँ भूला तू का बात ने तेरी मैं मिटा तू का यादे हाँ हाँ चला जाओंगा मैं तू इतनी दूर के तिर ना भी लेंगे तू करना हम वाइट? वाइट? नीसा अंतोशन को से यह देनो मर पतनो आएश्य। चुटा हर इरादा तेरा जुठी तेरी रस्में सारी दिल क्यों कर लगाया मैं सपना क्यों कर सजाया आहां चला जाओंगा मैं तू इतनी दूर के ठिर ना मिलेंगे कि अब कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए जाए जब लोग धान रखना? ठीक है चक कर दो ड्राइंग में पानी है नहीं देख लेंगे तरे देख लेंगे, देख लेंगे, अवी, क्यों रो रही हो तुम अभी, क्यों रो रही हो हाँ? तुम्ही बोलो दीदी, मेरे खोजे हुए रिष्टे में क्या कमी है, आखिर उस परिवार में क्या कमी है, शनी चला गया, खुश होने के बजाए, टैडी बस किजी, इस, जिन्दगी में रोने के अलावा क्या बचा है? मुझसे प्यार करने वाले को बहुत सजा मिल गई उसके लिए तुम मुझसे चिला कर बात कर रही हो, आखिर उसमें क्या है? क्या है? तो आपके पास क्या है? प्यारी है ना? तो उसके पास अंगिनत प्यार है मेरी शादिय जिस घर में होगी वहां बहुत रिशदार होने चाहिए ताकि अगर मुझे कोई भी तकलीफ हो तो घर में बताने के लिए कोई न कोई चाहिए अगर गौतम के साथ शादी होती तो मुझे सब मिल जाता परिवार का मतलब घर में भरे लोगों से नहीं दिल में भरे प्यार से होता है और उसके दिल में मेरे लिए प्यार को देख कर ही मैंने उससे प्यार किया उसकी इस खूबी को आप देख नहीं पाए जब आपने उसे मुझे छोड़ने के लिए कहा तो उसने आपके मान रख ली तो क्या आपको उसके अंदर कोई जिम्मेदारी नजर नहीं आई जब आपने उससे अपने प्रॉब्लम्स कही तो वो बिना हिचकिचा यहां पर आके क्यों खड़ा हो गया आपने उसे बाद-बाद पर इतने ताने मारे फिर भी वो चुप-चाफ सहता रहा उसके बाद भी आपको उसके अंदर कोई इंसानी नजर नहीं आया मैंने तो उससे यहां तक कहा कि वो मुझे यहां से भगा कर ले जाए तो उसने मुझसे कहा कि उसे इस तरह भगाकर नहीं ले जाना क्योंकि अगर ऐसा करेंगे तो हमारे परिवार की बहुत बदनामी होगी जो हमारे परिवार की इज़त के बारे में इतना सोचते हैं आप उसे समझ नहीं पाए मेरी शादी बड़े घर में इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि वहां मेरी शादी करवाने से आपकी इज़त और बढ़ जाएगी नजारी आपने अपने हैसियत के मताबिक एक अमीर दामात चुना ना ठीक है कौतम को इस रिष्टे पर भी कोई आपती नहीं थी क्योंकि वह आपकी भलाई चाहता है कोई लड़की खुशी से रहने के लिए उसको क्या सिर्फ बड़ा परिवार ही चाहिए मा क्या तुम शादी के बाद पापा के साथ हर दुख सुक की बाते शेर करती हो पापा को ही बताती हो ना मुझसे चाची से चाचू से बूवा से श्यर नहीं करती हो ना जब देखो आप मेरी दीदी खुश नहीं है अपने ससुराल में खुश नहीं कहते रहते हैं बूवा एक अच्छे पती ना मिलने की वज़े से खुश नहीं है न पापा ऐसे में बड़ा परिवार काम नहीं आता अगर प्यार करने वाला पती मिल जाए तो दिल पवित्र मंदे जैसा बन जाता है सच कह रहू न मैं ऐसा ही पती चाहती हो पापा जो मुझे अपने दिल में बसा कर रखे तो मैंने गलत किया क्या यहां पर गलत वो या मैं नहीं हूँ पापा आप है क्योंकि आप एक अच्छे इंसान को समझ नहीं पाए भारत देश में हर घर में लड़की है पापा भाई बहन नाराज हो जाएंगे माता पिता नाराज हो जाएंगे यह सोचकर किसी से भी शादी करके पूरी जिन्दगी खुश होने का नाटक करती है मैं भी उनकी तरह जी लोगी पापा आपने गौतम को कहा था ना आपके मर्जे के खिलाफ अगर हमने शादी की तो आप मुझे अनाद कर देंगे कहा था ना आज सच में मुझे अनाद बना का शादी करवा रहे है ना एक बाद कहूं पापा लड़की अगर شरीर के साथ संसार करती है तो खुश रहती है अगर दिल से संसार करती है तो और खुश रहती है आपकी बेटी कैसी रहनी चाहिए यह आप ही डिसाइड कीजी क्या सोच रहे हो चुटे देदी बैने क्या गलदी किये लड़की ने भी प्यार किया है गुनाह नहीं किया देख प्यार आखिर प्यार होता है गुस्सा, सोड़ जबर्दस्ती इसमें नहीं चलता है डर लग रहा है देदी आपको भी ऐसे ही भरोसा दिया था पर चाहे कितना भी कमा लूँ चाहे कुछ भी हासिल कर लूँ फिर भी जीमन में अजीब सा डर है वहाँ देदी क्या कर रही होगी कितनी परिशानिया जेल रही होगी यही डर लगा रहता है मुझे जब मुझे पता चलता है कि आप लोग बहुत दुखी हैं तो आप नहीं समझ सकती कि मेरे दिल में उस समय क्या कुसरती यह भाई का दिल दिदी आप लोगों के लिए बहुत तडबता है मैं किस तरह से आप लोगों को समझाओ दिनी इसलिए वैशू का प्यार सही होने के बाद भी मैं हाँ नहीं बोल पाया चोटे अभी तु वक्त के बारे में मत सोच पेठी के बारे में सोच उसके खुशियों से बढ़कर इस दुनिया में कुछ नहीं उसका क्या शादी के बाद अपने पापा को अपने ममा को अपनी बुआ को भाई बेहनों को और पूरे परिवार को याद करके हमेशा उस परिवार में रोड़ती रहेगी कभी खुश नहीं रहेगी अपने ज़ित पूरी कली चोटे तु खुश रह परिस समय ये सब अच्छा लगेगा दीदी छोटे सोचने के लिए वक्त नहीं बचा है लड़की के जगा खड़े होके देख जाओ मुझे माफ कर दीजिए समधी जी मेरी बेटी जिस घर में जाएगी वहाँ पर भारा पूरा परिवार होना चाहिए था ऐसा सोच था पर उसे उस घर में वो सारे रिलेशन मिले या न मिले उसके आथों में वो सारे रिष्टे होने जरूरी है उसने साबित कर दिया I am very sorry उसे दुख दे कर उसकी सिंदिगी के साथ मैं अन्याए नहीं कर सकता था प्रीस ये रिष्टा यहाँ पर खत्म हो जाना मैं बरदाश नहीं कर सकता मैं सब को क्या बता हूँगा मैं अपने बेटे से क्या कहूंगा कहा तक जाएंगे आप? New York लेकिन वहाँ पर तो ज्वाइंट फैमिली होती नहीं है ना? एई दो मिनट तुन्हें अपने बारे में सोचने के लिए कहा था तो तु सोचकर मेरी बेटी को छोड़कर चला गया तेरे आने के बाद मैं तेरी जगे में आकर सोचने लगा मैं तो दो सेकंड भी ने रे पाया यार काफी बैंकर था कैसे सहली है तुने? थोकर खाना फिर समल जाना फिर एड़जस्ट हो जाना यह सब बच्पन से आदत हो गए ज़र आज से तुम्हें ऐसा करने की ज़रुरत नहीं वैश्व तुम्हारी है और यह फैमिली भी तुम्हारी है और वैश्व की साधी? रुख गई हाँ रुख गई आजकल प्यार करने वारी लड़की की शादी तय हो जाती है तो हमारे पास एसमस हैं, लव लेटर हैं रुमान्स के वीडियोज हैं यह कहकर बलेक मेल करने वाली लड़कों को मैंने देखा है मैं इतने दुनों से देख रहा हूँ कि तुम्हारे अंदर इस तरह की कोई बात नहीं है तुम जैसे सिंसियर लड़के के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए यू आर दर राइट परसन तु वैशू एंड हर फैमिली और अफकोर्स यू आर दर राइट परसन फॉर एवरी फैमिली नमस्कार नमस्ते संदेजी नमस्ते बाइशू को भी कन्वेंस करना है तुम पर और मुझे पर बहुत गुस्सा है आप कन्वेंस केजी मैं अभी अकेला हूँ बगवान सब को सब कुछ नहीं देता ऐसे सब दे देंगे तो लाइफ बोर लगने लगेगी इसलिए हमें जो चाहिए वो हमें ही पाना चाहिए अगर विश्वास, ताकत, मेहनत है तो ऐसा कुछ नहीं है जो नहीं मिल सकता वो चाहे सामान हो या इंसान गौतम उठो ना टाइम देखो कितना हुआ कॉफी पीलो कॉफी शरम नहीं आता उठो उठो चल्दी जाके फ्रेश हो जाओ चलो उठो चलो सुनो ना वेश्व अरे वो वेश्व वेश्व सुनो ना वेश्व जीचू पेपर येलो तुमारे लिए किस लिए वेट करेते कोई पाथ नहीं सब ठीक हो जाएगा मैं हुना लो बेटा ये दवाई खालो चल्दी से ठीक हो जाओगे चलो अब आराम करो बेटी आप तो तुम खोश हो ना बेरी नाइस डाडी अईकनी कि खालो जाराम करते को हो